इस लेक्चर में हमने जहाँ पे लास्ट टाइम सैटरडे को क्लास छोड़ी थी, जिसके अंदर विंडोइंग का काम था, उसको स्टार्ट करेंगे। लेकिन उससे पहले जो चीज़ मैंने आपको अभी सेंड की है, जो लिंक सेंड किया है, वो आप ओपन करके अपने पास उसे क्लोन कर लेंगे। तो आपके पास TensorFlow के जितने भी गाइड के Tutorial हैं वो सारे के सारे आ जाएंगे, ठीक है, which will be really helpful if you want to work on some kind of deep learning methods later on. जो मैंने अभी आपको लिंक सेंड किया उसके थ्रू आप कर सकते हैं। अगर लिंक का आपको नहीं पता तो ये टी एफ डॉट्स के अंदर जाके, जैसे आपके पास ये पूरे का पूरा डॉक्स के नाम से एक पूरी की पूरी फाइल या फोल्डर आ जाएगा, इसके अंदर आप जाएंगे। जाने के बाद यहाँ पे साइट में जाएंगे तो वेबसाइट के ऊपर जितने भी ट्यूटोरियल्स पड़े हैं वो यहाँ पे पड़े हुए हैं, ठीक है। ये Tutorial सारे आ गए। ऑडियो का है, कस्टमाइजेशन का है, डिस्ट्रीब्यूट का है, estimator, generative, image, interpretability, Keras, there are many other tutorials there. तो जो हम स्ट्रक्चर्ड डेटा के अंदर घूम रहे हैं और हम Time Series के डेटा के ऊपर काम कर रहे हैं, so we are working on this tutorial as well, ठीक है। और अगर आपको मैं TensorFlow की मेन जो वेबसाइट है उसके ऊपर लेके जाऊं तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें मेंशन्ड हैं ऑलरेडी, जहाँ से हमने एग्जाम्पल Tutorial लिया था, and it's really helpful later on आपको अपने प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करने के लिए बड़ा कारआमद साबित हो सकता है। तो मैं स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ दूसरी, and here you can see कि हम Time Series forecasting का जो Tutorial कर रहे हैं, it's actually taken from TensorFlow. और जितने भी लोग हैं जब Time Series को स्टार्ट करते हैं, यूजुअली बेहतर ये होता है कि वो ऐसे एक प्रोजेक्ट को देखें जहाँ पे ये काम सारा ऑलरेडी मेंशन्ड हो और डिफरेंट किस्म का डेटा दिया हो। हमने काम जितना कर रही है वही सॉ कि हमने डेटा कैसे इंपोर्ट करना है, और मैं थोड़ा सा बीच में आपको इन एडिशन काफ़ी चीज़ें बताता रहा हूँ, तो हम उसको भी साथ साथ देखते रहे हैं सैटरडे को। तो हमने डिफरेंट किस्म के कॉलम्स देखे, उनको कैसे चेक किया, फिर हमने उनका डिफरेंट ट्रेंड देखा था, हमने डिकम्पोज भी करके देखा था पूरे के पूरे डेटा को, और फिर हमने डिफरेंट तरीके से उसका ट्रेंड फाइंड आउट करने की कोशिश की, and then we went towards normalizing the data. और कुछ चीज़ें मैंने इसमें से स्किप कराई थी आपको, और मैंने बाद में नोटबुक जो है वो आपको भेज देता हूँ, and then you will be fine with this thing. अच्छा, ये नॉर्मलाइज द डेटा के अंदर हमने बेसिकली इस तरीके से डेटा को नॉर्मलाइज किया था। तो लेफ्ट साइड पे हमारे पास जीरो टू स्टैंडर्ड डेविएशन जितनी भी थी उसकी, उस हिसाब से हमारे पास डेटा आ गया था सैटरडे को जो हमने काम किया था। जो लो लोग सैटरडे को नहीं आए थे तो इसी वजह से मैंने वीडियो भी अपलोड कर दी थी, सो होपफुली आपको वो भी आपने देख ली होगी। जो लोग लाइव देखेंगे इसको बाद में, सो इट्स बेटर कि आप पिछली वीडियो इससे ज़रूर देखें, पिछला लिंक ज़रूर देखें जो डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल दूंगा, ताकि आपको पूरे प्रोजेक्ट की समझ आ जाए।
डाटा विंडोइंग पे चलते हैं। डाटा विंडोइंग क्या होती है और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो मैटर करती हैं। ख़ास तौर पे यहाँ पे मैं इस वजह से आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि मेरी जो थीम है वी एस इनकोडर की वो ब्लैक है, तो अगर हम उसके ऊपर इसको प्रेजेंट करके देखेंगे so it will be looking like little bit different, तो वो आपको कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। आई नो कि मैं अपनी थीम चेंज कर सकता हूँ, सब कुछ उस पर चल सकता है, बट इट्स बेटर कि हम वेबसाइट के थ्रू इसको देख लें। इफ़ यू वांट तो हम यहाँ से भी इसको देख सकते हैं, that's not a problem, but यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर साथ में हेडिंग्स भी आ रही हैं, so it would be nice. अच्छा, विंडो का मतलब ये होता है, तीन चीज़ें इसके अंदर होती हैं विंडो के अंदर। एक होता है आपका इनपुट, एक होता है ऑफसेट और एक होता है आपकी लेबल की width. Input, offset and label की विड्थ। और विंडोइंग की क्यों जाती है? हम डेटा को डिफरेंट तरीके से डिवाइड करते हैं अपनी लेबल्स को प्रेडिक्ट करने के लिए या अपना ऑफसेट मेंशन करने के लिए, या हम उसको डिवाइड करते हैं कि पिछले कितने इंस्टेंसेस की बेस पे अगले कितनी चीज़ को प्रेडिक्ट करना है, राइट। अब इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, आपके पास अगर बहुत ज़्यादा डेटा है, आप चाहते हैं कि मैं पिछले सिर्फ सिंगल प्रेडिक्शन लूंगा, for example to make a single prediction which is a label जिसकी वैल्यू वन है, आप एक सिंगल प्रेडिक्शन लेना चाहते हैं अपने पूरे डेटा में से, ठीक है। और आप क्या करना चाहते हैं, 24 आवर्स इनटू द फ्यूचर, आप 24 आवर्स इन द फ्यूचर लेना चाहते हैं, मतलब ऑफसेट आपका 24 घंटे फ्यूचर की है, ठीक है। 24 घंटे फ्यूचर को प्रेडिक्ट करना चाहते हैं based on the previous 24 hours, और आप एक प्रेडिक्शन चाहते हैं। So that is called data windowing. कैसे? 24 आपका हिस्ट्री का डेटा होगा, वो 24 पॉइंट हो सकते हैं, वो 24 घंटे हो सकते हैं, वो 24 डेटा पॉइंट्स हो सकते हैं। जैसे हमने दो-दो घंटे का टाइम रखा है तो 24 पॉइंट्स का मतलब ये होगा हमारे पास 48 घंटे होंगे, राइट। और हम अगले 24 प्रेडिक्ट कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग जब Time Series का प्रोजेक्ट प्रेजेंट किया गया था ना, उनका एक क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि हम किस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं और कितनी देर का डेटा प्रेजेंट कर सकते हैं। जो क्वेश्चन आपका था कि क्या हम छः माह बाद वाला भी प्रेजेंट कर सकते हैं, so that question can be answered with this thing which is called windowing, ठीक है। आप पिछले इनपुट विड्थ को डिफाइन करते हैं, फिर ऑफसेट को डिफाइन करते हैं। ऑफसेट का मतलब होता है कि कहाँ से आगे तक जाना है आपने, कितना डिपेंड करता है उसमें, और कितने लेबल्स आपने करने हैं, ठीक है। So this is how you predict the thing. अब मुझे एक बात बताएं, अगर आपके पास 24 इनपुट का डेटा है और 24 पॉइंट आपके पास ऑफसेट है, तो ये टोटल विड्थ बनती है इनकी 48।
इनपुट एंड आउटपुट, ठीक है, मतलब पीछे से चलता जाएगा और अगला प्रेडिक्ट करता जाएगा। अब मुझे एक और बात बताएं, अगर यही चीज़ हमने पंद्रह इनपुट रखते हम आवर्स की, तेईस रखते हम ऑफसेट और लेबल विड्थ वन होती, तो क्या बनता, कितनी विंडो का साइज होता? पंद्रह, तेईस और एक अगर हमारे पास तीन वैल्यूज होती, input, offset and label width, तो हमारी विंडो का साइज क्या होता? पंद्रह में आप तेईस जो है उसे जमा कर लेंगे, वो पूरी विंडो होगी। इनपुट का साइज डिफरेंट होगा उसमें, ऑफसेट का डिफरेंट होगा, लेबल विड्थ जितनी मर्जी हो वो उस विंडो के अंदर ही काउंट होती है, ठीक है। अब इसकी एक और मिसाल मैं आपको देता हूँ। अगर आप एक मॉडल प्रेडिक्शन करना चाहते हैं एक घंटा इन फ्यूचर, वन आवर की इन फ्यूचर, ठीक है, and you want to give six hours of history, आपका छः घंटे का प्रीवियस, उसकी बेस पे आप ऑफसेट रखना चाहते हैं एक घंटे का फ्यूचर में, ठीक है, you will need a window like this. इसका मतलब ये है कि जब भी आप विंडो को डिफाइन करते हैं, ये आपकी प्रोसेसिंग पावर लेके फिर साथ साथ चलता है। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ कि ये विंडो ऐसे मूव करती है आपके डेटा पे शुरू से एंड तक, ये विंडो मूव करेगी जितना आपका डेटा पड़ा हुआ है। तो इसी वजह से जो आपके पास ओरिजिनल डेटा होता है उसके ऊपर एक तो ओरिजिनल डेटा आ रहा होता है, फिर साथ प्रेडिक्टेड की एक लाइन आ रही होती है, ठीक है। And we will see that कि वो जो प्रेडिक्टेड की लाइन आ रही है वो पिछले डेटा के बेस पे अगला ऑफसेट हमें बताते जा रहे हैं। And that's how we make the window. इसके अंदर हमारे पास जो विंडो जनरेट करने के लिए क्लास यूज होती है, आप में से किसको पता है कि क्लास क्या होती है और फंक्शन क्या होता है, इन दोनों में क्या फ़र्क है? बेसिक Programming का क्वेश्चन है by the way. Class versus function क्या होता है? क्लास वर्सेस फंक्शन। चलिए मैं आपको दोनों चीज़ें दिखा देता हूँ, आप देख के मुझे बता दीजिएगा क्या सीन चल रहा है। यह है क्लास, हमने क्लास लिखा इसके अंदर, क्लास का नाम हमने दे दिया विंडो जनरेटर और हमने साथ में कोलन साइन लगा दिया। फिर हम क्या कर रहे हैं, डिफाइन कर रहे हैं इसके अंदर कुछ चीज़ें।
ठीक है, यहाँ तक हमने एक डिफाइन किया, फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे डिफाइन की, और ये दोनों मिल के हमें एक क्लास दे रहे हैं। सो, अब कोई आइडिया लग रहा है कि क्लास और फंक्शन क्या हो सकता है? फंक्शन होता है जो एक स्पेसिफिक फंक्शन को परफॉर्म करता है। फंक्शन यानी कि आपने कोई मल्टीप्लाई करना है तो उसका आप कोड लिखेंगे कि अगर दो हिंसे इकट्ठे लिखे जाएं तो ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो ये डिफाइन करते हैं आप कि हमारी कौन कौन सी चीज़ें आपस में किस तरीके से एक फंक्शन परफॉर्म करेंगी। तो फंक्शन क्या होता है? Is a block of code that performs a specific task and can be called multiple times. कई दफा उसे आप कॉल भी कर सकते हैं from different parts of the program. मतलब एक प्रोग्राम लिखते जा रहे लिखते जा रहे, आपके पास मीन का एक फंक्शन है, आप किसी भी डेटा पे उसको लगाएंगे वो बनता जाएगा जबरदस्त तरीके से। ठीक है, तो उसमें क्या होता है, फंक्शन इनपुट पैरामीटर लेता है और आपको आउटपुट वैल्यू देता है। ठीक है, और वो ज्यादातर क्या होता है, रीयूजेबल। आप यही समझ लें कि एक कैप्सूल है, उसके अंदर आप चीज को घुमाएंगे वो चीज का आउटपुट चेंज हो जानी। ठीक है, एक तरफ से आप एक इनपुट डाल रहे हैं, दूसरी तरफ से आउटपुट निकल रही है। और ये रीयूजेबल भी है, रिप्रोड्यूसेबल भी है। आप एक दफा डिफाइन करते हैं तो डिफरेंट किस्म के डेटा सेट पे ये काम करना स्टार्ट कर देते हैं। क्लास क्या होती है ऑन दी अदर हैंड, ये ब्लूप्रिंट होता है ऑब्जेक्ट्स बनाने के लिए। ऑब्जेक्ट का तो पता है ना क्या होते हैं यार, हम D F is equal to जो चीज लिखते हैं वो पूरा ऑब्जेक्ट बन रहा होता है ना। तो आप बेसिकली क्या करते हैं, आप क्लास को यूज करते हैं ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, उस ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए जिसकी कोई स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज हो। फॉर एग्जांपल जैसे हम हम यहाँ पे विंडो जनरेटर बना रहे हैं, तो विंडो जनरेटर एक ऑब्जेक्ट बनाएगा जिसकी स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज होंगी, यानी कि पिछले 24 की बेस पे अगले 24 को प्रेडिक्ट करना और एक लेबल रखना, तो ये इस ऑब्जेक्ट की स्पेसिफिक प्रॉपर्टी हो जाएगी। ठीक है, और ये क्या करता है, ये बिहेवियर ऑफ ऑब्जेक्ट को भी बताता है। जैसे मैंने आपको बताया कि 24 पीछे रखनी है इन इनपुट डेप्थ, और फिर इनपुट विंडो का साइज है, फिर ऑफसेट का आपने 24 रख लिया, and then you move further. और इस तरीके से जब आप अपना क्लासेस बना रहे होते हैं तो ये रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट्स और डिफरेंट किस्म के जो कॉन्सेप्ट आप ऑलरेडी यहाँ पे देख रहे होते हैं, इनको डिपिक्ट भी करती हैं। ठीक है, सो आप एक डेटा सेट पे पूरी क्लास को जनरेट करते हैं और क्लास जो है वो परफॉर्म करने के बाद आपको एट्रीब्यूट दे देती है। ठीक, अब आप में से किसी को कोई इससे बेहतर इसकी एग्जाम्पल पता हो या आपके माइंड में कोई एग्जाम्पल हो, can you do you want to share कि क्लास और फंक्शन में क्या डिफरेंस है?
आपको सिंपल बात बता देता हूँ, ये दोनों चीज़ें यूज होती हैं आपके कोड को एक कंसाइज वे में लिखने के लिए, ताकि जो बड़े-बड़े आपने फंक्शन परफॉर्म करने हैं या डिफरेंट किस्म के ऑपरेटर्स का यूज़ करना है वो आसान हो जाए। ठीक है, इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, ये हमने एक क्लास जनरेट की है, हमने नहीं की है, ये कोड के अंदर की गई है। बाय द वे ये एडवांस लेवल का कोड है, so if you want to understand this, simple ये है कि इसको चैट जीपीटी में डालेंगे and it can actually give us the answers. जो काम यहाँ पे परफॉर्म हो रहा है वो मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पे इस क्लास को बना के आप दो वैल्यूज देते हैं, एक इनपुट विड्थ देते हैं, लेबल देते हैं और शिफ्ट देते हैं अपनी। ये वही चीज़ है जो यहाँ पे हमने डिफाइन की है, input width, label and shift. Shift यानी कि ऑफसेट। ये तीन चीजें डिफाइन करके आपका एक ऑब्जेक्ट बन रहा है। बेसिकली क्लास के अंदर जो फंक्शंस परफॉर्म हो रहे हैं वो इस बेस पे चल रहे हैं। अब यहाँ पे लेबल विड्थ एक क्यों है? लेबल विड्थ ज्यादा भी तो हो सकती है, क्योंकि हमने प्रिडिक्शन एक चीज की करनी है ना। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ, जब हम फंक्शन डिफाइन कर रहे थे तो हम डिफाइन नहीं लिख रहे थे, कुछ डिफाइन करके आगे लिख रहे थे। तो यहाँ पे दो फंक्शन यूज हुए हैं इनसाइड क्लास जनरेटर। ठीक है, सो यू विल सी कि हमारे पास ये इस तरीके से विंडो जनरेटर हमने डिजाइन की है एंड देन 24 लेबल विड्थ दी है एंड देन शिफ्ट दिया हमने, और फिर हमने कॉलम भी बताया कि किस कॉलम के ऊपर विंडो जनरेटर ये चलानी है। ठीक हो गया। रीजन क्या है कि हमने लेबल विड्थ भी दी है और हमने बताया कि किस कॉलम के ऊपर ये रन करनी है आपने, यानी कि टेम्परेचर की पिछली 24 चीजें लेके अगली 24 को प्रेडिक्ट करना। एक हमारे पास लेबल शिफ्ट है तो एक एक करके ये आगे मूव करता जा रहा है। अगर हमारे पास यहाँ पे 6 विंडो की डेप्थ हो इनपुट की और हमारे पास लेबल विड्थ 1 हो, शिफ्ट भी 1 हो हमारे पास और सेम लेबल हो, तो हमारे पास ये दूसरी विंडो जनरेट हो जाती है। सो बेसिकली ये दो विंडोज जनरेट हुई हैं यहाँ पे, ठीक है, एक W1 एक W2। और ये कोई बड़ी मतलब, अ, कोई साइंस नहीं है इसमें, ये सिर्फ, अ, एडवांस लेवल पे जब आप जाते हैं, जब आप Machine Learning और डीप लर्निंग को कर रहे होते हैं तो आप क्लासेस को भी जनरेट करते हैं और फंक्शन अपने डिफाइन करते हैं। और ब-, बहरहाल आज के दौर में तो ये तो खैर, अ, पुरानी नोटबुक है, पुरानी से मुराद 2-3 साल पहले की है। आज के दौर में आपके पास विंडो इनसाइडर चैट जीपीटी पड़ा हुआ है, you can actually give that कि आपके पास, अ, विंडो डेप्थ आपने बनानी है, इसकी इतनी वैल्यू इनपुट की है, इसकी आउटपुट की है, इसकी लेबल की है, मुझे एक फंक्शन डिजाइन कर दो या एक क्लास बना दो। So it would be very easy. तो जारी बात है फ्यूचर के अंदर और भी ईजी हो जाएंगी चीज़ें, but if you want to understand this, सिर्फ इसे लिख के कोड एक्सप्लेनर में डालें तो एवरीथिंग विल बी देयर। ठीक है, बाकी इन्होंने भी एक्सप्लेन किया हुआ है, अगर हम इस पे टाइम लगाएंगे so we can't finish the project, इस वजह से आई हैव टू मूव।
ओके, यहाँ पे हमारे पास पहले तो होगी विंडो जनरेट। विंडो जनरेट कर ली हमने पूरे डेटा की जो हमारे पास डेटा था। Then what we have to do, we have to split the data. Given a list of consecutive, uh, inputs, the split window method will convert them to a window of input and window of label. क्या होगा, जो हमारे पास डेटा है ये इसी को बेसिकली विंडो ऑफ इनपुट और विंडो ऑफ आउटपुट में कन्वर्ट करता जाएगा, यानी कि स्प्लिट करेगा विंडो को। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये इनपुट विड्थ है, ये लेबल विड्थ है, ये इनपुट और आउटपुट के अंदर भी पूरी की पूरी को कन्वर्ट कर देगा, यानी कि किस चीज को प्रेडिक्ट करना है, किस चीज को इनपुट के लिए लेना है। फिर वो आगे मूव करती है, फिर हमारा लेबल अगला अगला हो जाता है। तो विंडो ये वाली जो है ये बेसिकली आपके पूरे डेटा सेट के ऊपर इस तरफ से इस तरफ मूव करेगी और एक एक करके लेबल को प्रेडिक्ट करती जाएगी, फिर अगले की तरफ मूव करेगी। पहले ये प्रेडिक्ट हो रहा, बाद में ये इन्हीं पांच विंडो के अंदर आ जाएगा, फिर इनपुट बन जाएगा, फिर प्रेडिक्शन होगी, फिर इनपुट बन जाएगा, फिर प्रेडिक्शन होगी, फिर वो इनपुट बन जाएगा। तो ये कंसेक्टिव प्रोसेस चलता है। तो आपकी विंडो पूरे डेटा पे मूव करती है ए टू जी, ताकि आपके पास जो पिछला डेटा है उसकी प्रेडिक्शन होती जाए और आपको मॉडल जो है वो ट्रेन होता जाए। तो इसके लिए आप फंक्शन डिफाइन करते हैं स्प्लिट विंडो का, ठीक है। आप ना भी करें तो ये किया कराया यहाँ पे पड़ा हुआ है, you can actually use that. तो आपका जो विंडो जनरेटर है इसके ऊपर स्प्लिट विंडो का फंक्शन लगाएंगे साथ, तो ये स्प्लिट विंडो का पूरे का पूरा फंक्शन बन जाएगा विंडो जनरेटर के बेस पे, ठीक है। यानी कि जो आपका विंडो जनरेटर था उसकी वैल्यू आपने यहाँ पे दी इनपुट की, लेबल विड्थ की और शिफ्ट की। ये तीन वैल्यू देने के बाद जैसे ही आप साथ में स्प्लिट का फंक्शन यूज करेंगे तो ये विंडो को स्प्लिट कर देगा इनटू इनपुट्स एंड लेबल्स। इसका फायदा क्या होता है, एक स्पेसिफिक टाइम में आपके इनपुट की वैल्यूज सेपरेट होती हैं, आउटपुट की सेपरेट होती है। फिर वो दूसरे लम्हे में वो विंडो आगे मूव करती है, फिर अगली लेबल आ जाता है आपके पास, फिर आगे मूव करती है, फिर आगे लेबल आ जाता है। So this is how it works. अगर आप यहाँ पे नमपाई को यूज करना चाहें, you can also use this three slices system. इससे क्या होता है, आपकी विंडो असल में वो डिफरेंट तीन पीसेस के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, which is totally a different thing. TensorFlow में यूज करने के लिए आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, but here this function can work better than the other strategy, क्योंकि उसके अंदर आप नमपाई एरे के अंदर काम को टोटल विंडो साइड को डिवाइड कर रहे होते हैं। सो दिस फंक्शन इज कदरे बेहतर देन द अदर वन। ये हमने किया क्या है, मैं अब आपको वो दिखाने लगा। हमने बेसिकली यहाँ पे जो भी ऊपर काम हुआ, मैं अभी आपको उसकी तरफ दोबारा लेके जाता हूँ, मैं आपको दिखा दूं एक दफा कि हो क्या रहा है।
इस तरीके से काम हो रहा है। आपका डेटा स्टार्ट हो रहा है, ओरिजिनल डेटा आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है, इनपुट जो आपकी है, इनपुट के बाद आपके लेबल्स पड़े हुए हैं ऊपर, ठीक है, लेबल्स आपने दिए हैं, फिर उसी के ऊपर आप प्रेडिक्शन करते जा रहे हैं। तो ये वो क्वेश्चन था जो उस दिन आजम भाई भी पूछ रहे थे कि अक्सर औकात इनपुट डेटा के ऊपर ही एक लाइन और लगी होती है कि ओरिजिनल डेटा आ रहा होता है, साथ में दूसरा डेटा आ रहा होता है। तो असल में ये विंडोइंग के कॉन्सेप्ट्स के साथ चीजें चल रही होती हैं कि आप स्टार्ट से शुरू करते हैं और पूरे डेटा पे अपनी पूरी विंडो को फेरते हैं, जिससे आपके पास लेबल्स की आउटपुट आना स्टार्ट हो जाती है। And you can perform this function with all the other parameters as well. अगर नॉर्मलाइज करेंगे तो इट वुड बी डिफरेंट, अगर नॉर्मलाइज नहीं करेंगे इट वुड बी डिफरेंट। अगर विंडो को आप सिक्स बाय वन की रखते हैं तो it would be different, twenty four by one की रखते हैं it would be different. Same वही चीज है, अगर आप स्टैटिक डेटा पे बात करें तो आपके चौबीस यानी कि छह इनपुट फीचर्स हैं। यहाँ पे अगर मैं जाऊं, छह इनपुट फीचर्स हैं, ठीक है, और आपका लेबल एक है, छह की बेस पे आप एक को प्रिडिक्ट कर रहे हैं। ऑफसेट का मतलब ये है कि एक एक करके आगे मूव करते जाना। समझ आई बात की कि नहीं? विंडोज के छह आपके इनपुट फीचर हैं, एक को सातवें को आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं which is the label now. Offset का मतलब ये है कि आहिस्ता आहिस्ता आगे मूव करते जाना, ठीक है। ऑफसेट अगर आप ज्यादा रखेंगे तो वो उस विंडो के हिसाब से आगे मूव करेगा, सही है। ऑफसेट की वैल्यू होती है कि आप एक पॉइंट से कितना दूर काम कर रहे हैं। मैं इसकी मिसाल ऐसे देता हूं, आपके बाजू के नीचे आप तीन बच्चे खड़े कर लें, ठीक है। अगर पहले के सर पे हाथ रखते हैं तो आपका ऑफसेट वन है, यानी कि एक बच्चा आपके पास है, आप उससे एक स्टेप की दूरी पे हैं या एक कदम दूरी पे हैं। अगर आप जैसे दूसरे पे हाथ रखते हैं आपका ऑफसेट टू हो गया, यानी कि एक को छोड़ के आप दूसरे पे मूव करेंगे, ठीक है। अगर आपका ऑफसेट थ्री होगा तो तीसरे बच्चे के सर पे अगर आप हाथ रख रहे हैं, दो खड़े हुए हैं, तो आपका ऑफसेट थ्री है। तो अगर आप ऐसे हर तीसरे बच्चे के सर पे हाथ रखते जाएंगे तो ये आपका वो स्टेप बनता जाएगा बेसिकली, ठीक है। तो ये ऑफसेट होता है। तो यूजुअली ये आपने डिसाइड करना होता है कि ऑफसेट कितना रखना है और इससे कितनी वैल्यू आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो अब हो क्या रहा है यहाँ पे, ये मैं फिर अगेन यही बात करता हूँ, ये नोटबुक जो है आपके पास वैसे भी लिंक मैंने आपको सेंड किया हुआ है। जो यहाँ पे सीखने वाली चीज है दैट इज विंडोइंग। विंडोइंग की बेस पे आप Time Series के एनालिसिस को आगे मूव करते हैं और इसकी बेस पे आपकी प्रेडिक्शन आ रही होती है। इंडेक्सेस एंड ऑफसेट इसी वजह से बहुत जरूरी होते हैं। And then you have to split the data. Split windows क्या करती हैं, आपकी विंडो की इनपुट और आउटपुट को सेपरेट रखती हैं, ठीक है। उससे हमारे पास जो प्लॉट्स आते हैं वो डिफरेंट किस्म के आते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने फंक्शन प्लॉट का भी फंक्शन जो है वो बनाया हुआ है बाकायदा, हर विंडो का सेपरेट प्लॉट भी बन गया, ठीक है।
मैं फिर ये बात करता हूँ कि ये तब की नोटबुक है जब हर बंदा अपना फंक्शन बनाने के लिए चला हुआ था, and there are many people जो इस तरीके से काम करना पसंद करते हैं। They don't use simple, uh, C N, uh, S N S वगैरह या matplotlib in and their power. वो क्या करते हैं, वो खुद से फंक्शन बनाते हैं या वो मैटप्लॉटलिब को इनसाइड दिस यूज करते हैं। आप यहाँ पे प्लॉटली का यूज बहुत कम देखेंगे। सो, अपनी अपनी प्रेफरेंस की बात है, आप फंक्शन भी डिफाइन कर सकते हैं। उससे क्या होता है कि जितना काम आपने किया है वो फॉर लूप के अंदर, डिफाइन फंक्शन के अंदर, इफ एल्स की कंडीशन के साथ वो चलता रहता है। यानी कि अगर आप गौर करें यहाँ पे उसने हर एक इनपुट ली है एंड देन उसने जितनी भी आपके पास रेंज आई है सभी को प्लॉट करना स्टार्ट कर दिया इटरेशन के बेस पे फॉर लूप लगा के, एंड देन इफ एल्स की कंडीशन लगाई, अगर ये नहीं होगा तो वो हो जाएगा, वो नहीं होगा तो ये होगा, एंड देन स्कैटर प्लॉट यहाँ पे हमारे पास बना है विद द ट्रेंड लाइन। तो बाय द वे ये स्कैटर प्लॉट होता है, एक पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा, पांचवा, छठा, and then you are drawing a trend line between that. ठीक है, this is how you can plot your design. अब यहाँ पे आपको ये प्लॉट देख के मुझे कोई बता सकते हैं आप में से कि इसमें इनपुट विड्थ कितनी है, ऑफसेट कितना है और लेबल विड्थ क्या है? ये ब्लू लाइन इनपुट है, इनपुट विड्थ कितनी होगी इस विंडो की? हमने ये डब्ल्यू टू प्लॉट की है बेसिकली। इनपुट विड्थ कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। समझ आई? आउटपुट कितनी है? सिंगल लेबल था हमारे पास, ठीक है, तो सिंगल लेबल हमारे पास एक लेबल हो गया, लेबल विड्थ इतनी है, वो आउटपुट ही होती है लेबल, ठीक है। ऑफसेट कितना है यहाँ पे? ऑफसेट भी एक है, पांच के बाद छठे पे जा रहा है। अगर आप गौर करें ना तो जब स्टार्ट में हमने विंडो बनाई थी दैट वाज डब्ल्यू टू, ये रही वो विंडो, मैं आपको यहाँ पे दिखा के भी गया था। दिस इज डब्ल्यू वन, चौबीस बाय चौबीस और एक विड्थ लेबल की, and this is W two, six one and one, और ये हमने यहाँ पे जनरेट भी की है, चेक करें। तो इसका मतलब ये है कि आप जितनी विड्थ रखते हैं, जितनी लेबल विड्थ रखते हैं और जितनी शिफ्ट्स रखते हैं या ऑफसेट रखते हैं, शिफ्ट ऑफसेट सेम चीज है, ठीक है। तो जिस चीज पे वो लगाएंगे वो आपके पास वैसे प्रिंट होके आ जाएगी। इसका मतलब ये है कि सिंपली हमने विंडो जनरेटर के थ्रू विंडो बनाई है और बाद में उसे प्लॉट करके देख रहे हैं और इसमें कोई साइंस नहीं है, ठीक है। This is how we plot this. अब इसके बाद आपके पास विंडो तो आ गई, आप उसको डिफरेंट कॉलम्स पे प्लॉट कर सकते हैं। हमने किया इसे किस पे प्लॉट?
टेम्परेचर पे किया है, आपने अगर प्रेशर को करना है प्रिडिक्ट तो आप इस पे कर लेंगे प्लॉट एंड फिर आगे चलते जाएंगे। So it's totally up to you. लेकिन एक बात का ख्याल रखिएगा, क्योंकि आपने जब विंडो जनरेट की थी यू मेंशन्ड कि ये वाली विंडो जो है हमारी, इसके अंदर हमारे पास टेम्परेचर आना चाहिए डिग्रीज में, ठीक है। यहाँ पे चेक करें प्रेडिक्शन जो है, ठीक है, लेबल जो है, लेबल कॉलम। अच्छा, यहाँ पे जब हमने किया हमारे पास लेबल आ रहा था, यहाँ पे क्यों नहीं आ रहा लेबल? क्योंकि हम सिर्फ प्लॉट पी बार को कर रहे हैं, प्रेशर को कर रहे हैं, ठीक है। And that's why we are making a window 1 2 3 4 5 6। Label और ऑफसेट क्यों नहीं आ रहा? क्योंकि वो लेबल और ऑफसेट टेम्परेचर का हमने दिया हुआ था स्टार्ट में। So you always have to define कि किस एक पैरामीटर को आपने प्रेडिक्ट करना है। और यूजुअली ये वाला पैरामीटर आपका प्राइस होता है, स्टॉक मार्केट में सिर्फ प्राइस होती है ज्यादातर, कोई और चीज आप कम ही प्रेडिक्ट करते हैं, या स्टॉक्स की परसेंटेज होती है, वॉल्यूम हो जाता है, एक पैरामीटर को आप प्रेडिक्ट करते हैं। So it's up to you कि आपने किस पैरामीटर को रखना है। यहाँ पे क्योंकि time series analysis में हमारे पास मल्टीपल फीचर आउटपुट है, तो वी कैन सी कि हमने, um, प्रेशर बार को रखना है, टेम्परेचर को रखना है, ह्यूमिडिटी को रखना है, किस चीज को रखना है। अच्छा, ये तो हो गया। आपको विंडोइंग की बेस पे आप डेटा सेट्स भी अपने क्रिएट कर सकते हैं using TensorFlow, which is not necessary at this point, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी डेटा सेट मौजूद है जिस पे हम काम कर रहे हैं। तो अगर आप डेटा विंडोइंग की बात करें तो ये चौथा पॉइंट जो है इन्होंने यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है, we can create a TensorFlow data set based on the window. यानी कि आप क्या करते हैं, विंडो जनरेटर का फंक्शन लगाते हैं, उसकी बेस पे आपके पास एक डेटा सेट आ जाता है, ठीक है, और वो सेल्फ जनरेटेड आपका डेटा सेट हो जाएगा। आइदर आप अपने करंट डेटा से भी उसको तोड़ सकते हैं या नया भी बना सकते हैं, it's up to you. So you don't need to worry about के डेटा किस तरीके से नजर आएगा। और ये बस उन्होंने एक इसका फंक्शन बताया कि डेटा विंडोइंग किस तरीके से होती है। बहरहाल जब आपकी विंडोज बन गई है ना, फिर आपका अगला काम स्टार्ट होना है, which is single step model. हमारे पास यहाँ पे दो किस्म के मॉडल हैं सेम डेटा पे। अभी तक जो हमने देखा है ना, ये जितनी भी देर अभी मैंने आपको पढ़ाया है, that was only related to data windowing. वो एक फंक्शन जनरेट कर लें, विंडो बना लें, दैट्स इनफ। बाकी चीजें एक्स्ट्रा हैं फिलहाल के लिए। तो अगर आप परेशान हो रहे हैं कि ये सारे फंक्शन हम कैसे बनाएंगे, चैट जीपीटी पे आप सिर्फ लिख सकते हैं कि मेरी इनपुट विड्थ इतनी है, आउटपुट इतना है, लेबल इतना है, भाई मुझे विंडो जनरेटर का फंक्शन बना दो, दैट्स इट। तो वो आपको बना देगा and then you can actually plot. Main जो चीज है वो है सिंगल स्टेप मॉडल, ठीक है। फिर हमारे पास आता है मल्टी स्टेप मॉडल। हम इन दोनों चीजों को देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करते हैं। पहले सिंगल स्टेप मॉडल, अ, मॉडल की तरफ चलते हैं।
आप जब एक मॉडल से एक फीचर वैल्यू को एक टाइम स्टेप पे प्रिडिक्ट करें तो वो सिंपलेस्ट मॉडल है, यानी कि एक इनपुट है, मॉडल आया, टी वन को प्रिडिक्ट किया और टी वन ही आपका लेबल है। फिर उसी के बेस पे अगला आया, उसने इनपुट ली, उसको प्रिडिक्ट किया, आगे चल पड़ा, so on and so forth, वो आपका काम आगे चलता रहा। ये सिंपलेस्ट मॉडल होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि आप टी जीरो के बेस पे टी वन को प्रिडिक्ट कर रहे हैं, टी वन होगा तो उसके बेस पे टी टू, टी थ्री होगा तो टी फोर, मतलब एक एक स्टेप की बेस पे आगे करते जाएं। याद करें हमने आर एन एन की बेसिक में देखा था ना, जो वो हिडन स्टेज आगे लेके जाते हैं, तो अगर आप वो कंसेप्ट याद रखें तो यहाँ पे आप एक इनपुट से टी वन से टी टू बनाएंगे, फिर टी टू से टी थ्री बना सकते हैं, और फिर इसी तरीके से आगे जाते जाएंगे। ये सिंपलेस्ट मॉडल है time series का, which is not obviously used in in like big modelling techniques, लेकिन ये समझने के लिए है कि सिंगल स्टेप मॉडल आप कैसे बनाते हो, ठीक है। अगर आपका स्टेप एक घंटे का है तो वो एक घंटे वाला एक स्टेप होगा, वन स्टेप। अगर दो घंटे का है तो इसका मतलब है आपका टू आवर स्टेप है। तो आपने ये चीज अपने माइंड में रखनी है। और यूजुअली बाय द वे जब भी कोई काम होता है उसे यूनिट फंक्शन के हिसाब से रखा जाता है। यूनिट फंक्शन क्या है कि आपका प्राइस चेंज हो रही है, आप कभी ऐसा नहीं करते कि दो दिन बाद कितनी प्राइस हुई, फिर अगले चार दिन बाद, चार दिन बाद कितनी है, आठ दिन बाद कितनी है, ऐसा नहीं करते। आप या एक करते हैं या एक वीक करते हैं, एक दिन, एक वीक, एक महीना, एक साल, ऐसे आप काउंट करते हैं, ठीक है, ताकि वो यूनिट के अंदर रहे। सही है। मतलब ये कि अगर मैं इसको वन स्टेप करता हूं तो मुझे पता है कि ये एक एक घंटा है यहाँ पे। अगर मैंने स्टार्ट में दो घंटे बनाए हुए हैं तो मुझे पता होना चाहिए कि ये दो घंटे हैं। So I have to define कि मेरा आधा स्टेप एक घंटे के बराबर है। So each step is taking कितने, टू आवर्स। तो उसके हिसाब से हमें बताना पड़ेगा। पर जारी बात है वो थ्योरी की बातें हैं, and when you are writing that method then you will write it on. Window generator object को प्रोड्यूस करना है हमने यहाँ पे क्रिएट करने के लिए। अभी हमने सिंगल स्टेप विंडो बनानी है तो क्या करेंगे भाई, input one, shift one, label one, एक एक एक, सिंपलेस्ट मॉडल, ठीक है। हमने एक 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 की बेस पे लेबल कॉलम किया, ये सिंगल स्टेप विंडो बन गई। यही काम हमने पीछे किया है ना जनरेटर में, फंक्शन जब हमने क्रिएट किया, क्लास क्रिएट की। अब देखें जब एक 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 बन गया तो टोटल विंडो का साइज कितना हुआ हमारा, दो स्टेप हो गए ना, एक इनपुट एक आउटपुट, दोनों को मिलाएं तो दो बनते हैं ना। जैसे हमने पीछे 24 और 24 को मिलाया था 48 बना था, 6 और 1 को मिलाया था 7 बना था विंडो का साइज। तो आपकी विंडो का साइज ये हो गया। इनपुट इंडिसेस 0 आपका इनपुट है, यानी कि पहला इंडेक्स जहां से वैल्यू स्टार्ट हो रही है। दूसरा इंडेक्स कौन सा है, 1, विच इज योर लेबल। अब हो क्या रहा है, आपका जो डेटा है ना उसके ऊपर, मैं एक मिनट मुझे इसकी स्क्रीन को मैं सेट कर लूं। आपका जो डेटा है ना यहाँ पे समथिंग लाइक दिस, ये आपका डेटा है। ये क्यों नहीं चल रहा है इसके ऊपर? तो आपके पास एक इनपुट है, इसकी बेस पे दूसरा प्रेडिक्ट करेंगे, दूसरा प्रेडिक्ट हो गया, फिर दूसरे के बेस पे तीसरा हो रहा है, तीसरा हो गया, तीसरे के बेस पे चौथा हो रहा है। हर स्टेप के बाद एक प्रेडिक्शन होती जाएगी, ठीक है। ये सिंपलेस्ट मॉडल है और अब देखते हैं कि ये कैसे परफॉर्म करता है। ओके, हमने यहाँ पे अपने पास एक स्टेप रख लिया। फॉर एग्जाम्पल हमने एक विंडो क्रिएट की सिंगल स्टेप की, और हम अब क्या करेंगे, we will create a data set from it. और वो क्यों जरूरी होता है, अगर आप एक डेटा सेट बना लेते हैं तो हर स्टेप का प्रिडिक्ट होके उसका ऑटोमेटिकली डेटा बनता जाता है, फिर आप उसको प्रेडिक्शन पे प्रिंट कर देते हैं। यानी कि मॉडल रन करते हैं आप, प्रेडिक्शन आई, ओरिजिनल आपके पास है, उसके साथ ही कॉलम में दूसरा आता जाएगा, फिर तीसरा आता जाएगा। तो इस तरीके से आपके पास दो कॉलम के साथ साथ तीसरा भी बनता जाएगा। उससे क्या इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, एक ओरिजिनल लेबल है इनपुट, फिर एक लेबल, एक prediction. We will see that ये कैसे बनता है। ओके, अब हमारे पास यहां पे अगर हमने लीनियर मॉडल जनरेट करना हो और उसके ऊपर डेटा बनाना हो तो उसकी आउटपुट कैसी नजर आएगी, मैं भी आपको दिखाता हूं। ये फॉर एग्जांपल हमारे पास यहां पे, just a minute, this is for 24, उन्होंने ग्राफ ही नहीं वो बनाया हुआ। चलो इसको मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। अब आपके पास क्या चीज है जी, ये आपका डेटा है एक किस्म का टेम्परेचर का, ठीक है, और ये आपका एनोटेशन ही नहीं काम कर रहा यार।
यहाँ पे काम कर रही है। मैं अपनी स्क्रीन दूसरी शेयर करता हूँ, जूम को कोई मसला बना हुआ है। ये आपका एक टेम्परेचर का डेटा है, ठीक है, ओरिजिनल डेटा है। अब सिंगल स्टेप मॉडल क्या करता है, एक आपकी इनपुट है, इसको अगर मैं जीरो इंडेक्स बोलूं, इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, ठीक है। यहाँ पे आ गया आपका लेबल, ये होगी आपकी इनपुट आई, इसे मैं लिख देता हूं, इसको मैं लेबल लिख देता हूं एल। जब पहला इंडेक्स आएगा तो इसने कौन सा प्रेडिक्ट करना है, दूसरा करना है, विच इज वन। समझ आई बात की? फिर so on and so forth आगे चलता जाएगा, यहाँ पे दो तीन चार और इस तरीके से आगे चलता जाएगा। जीरो का लेबल जो होगा, जीरो के इनपुट का जो जीरो ने प्रेडिक्ट करना है, it has to predict number one, ठीक है। और जब ये प्रेडिक्ट करेगा नंबर वन, वो हमारे पास उसकी ओरिजिनल वैल्यू भी है ना, विच इज ऑलरेडी देयर, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक प्रेडिक्टेड वैल्यू भी साथ में लगा देंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ओरिजिनल वैल्यू यहाँ पे टेम्परेचर की थी दस, तो जब हमने प्रेडिक्ट किया वो आई एट पॉइंट एट, ठीक है। So this is how it works. तो स्टेप बाय स्टेप ये वन बाय वन आगे चलता जाता है और चीजें अपने पास ट्रेन करता जाता है और प्रेडिक्ट करता जाता है। एट दी एंड आपके पास क्या होना है जनाब, इस तरीके से आपके पास एक लाइन ऐसे बननी है, ठीक है, इनपुट की, दूसरा आपकी बननी है लेबल्स की, जो लेबल्स थे वो उसी के ऊपर ही होते हैं लेबल्स ज्यादातर। फिर तीसरी जो आपने वहां पे लाइन ड्रॉ करनी है, that will be your prediction. और ये यूजुअली करीब करीब नहीं होती जब आप सिंगल स्टेप लगाते हैं, it's it would be really far far away. तो जब आपकी विंडो बड़ी हो जाएगी, काम यही चलना है, लेकिन पीछे आपके पास चौबीस इनपुट की वैल्यू होंगी, उसकी बेस पे अगली जितने आपने प्रेडिक्ट करनी है वो उस स्टेप की बेस पे आगे प्रेडिक्ट करता जाएगा। यानी चौबीस की बेस पे एक प्रेडिक्ट करनी है एक हो जाएगी, दो करनी दो, तीन करनी तीन, चार करनी चार, चौबीस की चौबीस करनी चौबीस भी हो जाएंगी, ठीक है। And then you can also see कि आपके पास लेबल कितने प्रेडिक्ट करने, मल्टीपल लेबल भी हो सकते हैं और इंडिविजुअल लेबल्स भी हो सकते हैं। होपफुली आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया। अब इसकी बेस लाइन और बाकी चीजों को हम देखते हैं।
राइट, हमने जब ये विंडो जनरेट की है, नाउ वी विल सी कि यहाँ पे हमारे पास फॉर एग्जाम्पल इनपुट्स, कोई भी आपकी जो इनपुट्स है दैट वन, और उसका label in single step window dot train dot take. ये क्या काम करता है? ये बेसिकली आपका training validation and test data जो लेके उसके ऊपर इजीली इटरेट करता है बैच को। बैच का मतलब होता है कि इजीली इटरेट करता जाएगा उसको बार बार, कि पहला एक सेट पे परफॉर्म की इसने ट्रेनिंग टेस्टिंग वैलिडेशन, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, फिर पांचवें, छठे, सातवें, एंड आगे चलता जाता है। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें, आप यहाँ पे अगर वन बाय वन की आपकी शेप है तो वो आ जाएगी यहाँ पे, ठीक है। अगर टू बाय टू की है वो आ जाएगी, थ्री बाय थ्री की है वो आ जाएगी। बैच का मतलब है कि कितने प्रोसेसेस एक दफा परफॉर्म करने हैं। बैच की मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ, अभी कल मेरे माइंड में आई थी, मैंने कहा चलो क्लास में बता देंगे। बैच का मतलब क्या होता है। आप अगर एक वीडियो एडिट कर रहे हैं, आपने एक वीडियो एडिट कर लिया लेकिन आपने वो एक्सपोर्ट नहीं की, जिसको हम रेंडर करना बोलते हैं। आपने क्या किया, उसको ऐड कर लिया बैच के अंदर, ठीक है। फिर दूसरी वीडियो एडिट कर ली लेकिन एक्सपोर्ट नहीं की because that take a memory, उसको भी ऐड कर लिया बैच के अंदर। इसी तरह अगर बत्तीस वीडियोस एडिट कर ली या रेंडर नहीं की, आप उनको बैच के अंदर रख लेंगे। फिर क्या करेंगे, यकदम जब आपने सोना है कि अब भाई खुद ब खुद रेंडर करती जाओ, वो बत्तीस की बत्तीस विंडोज सारी एक ही दफा पे आप रेंडर करेंगे। That is called batch processing, यानी कि एक बैच के ऊपर पूरी प्रोसेसिंग करना। अगर आप उसका साइज ही बत्तीस रख देते हैं बैच का, तो उसकी बेस पे आपका जो परफॉर्मेंस है पूरे के पूरे बत्तीस पॉइंट्स के ऊपर एट अ टाइम होगी, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे सिंपली वही है, होता क्या है, आपका जो ट्रेनिंग का डेटा जो हमने ट्रेनिंग का बनाया था, आपको पता है ना, सत्तर हजार, सत्तर फीसद ट्रेनिंग था, ट्वेंटी फीसद हमारा था वैलिडेशन और टेन परसेंट हमारा था टेस्ट डेटा। याद है ना पिछले लेक्चर की बात, सैटरडे को जो हमने काम किया था। उसके ऊपर ये क्या करेगा, अब इजीली ट्रेड करेगा पूरे के पूरे बैच को, ठीक है। तो उसके लिए हमने ये वाला पूरा एक फॉर लूप चलाना है, ठीक हो गया। इससे क्या होगा, आपका इनपुट शेप आप देंगे, फिर आपका बेसिकली बैच के ऊपर काम करेगा, फिर टाइम फीचर पे करेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप बत्तीस में चला रहे हैं तो वो आ जाएगा, वन को करना है वन आ जाएगा, and then you will have to give some kind of features, कि आपके फीचर्स कितने हैं। एक एक पे करना है एक एक पे कर दें, उन्नीस के उन्नीस पे करना आपकी अपनी मर्जी है। मतलब टेम्परेचर पे करना है सिर्फ टेम्परेचर पे रन कर दें उसे, पावर बाकी बार और जितने भी आपके फीचर हैं सभी पे करना सभी पे भी कर दें। सो एट द एंड आपके पास पूरे के पूरे डेटा सेट के ऊपर एक स्पेसिफिक टाइप की इटरेशन चलेगी जो ट्रेनिंग, वैलिडेशन और टेस्ट डेटा पे चलेगी और एक की बेस पे दूसरे को प्रेडिक्ट करती जाएगी। तो बेसिकली ये वो काम हो रहा है। और यहाँ पे बैच की वैल्यू का ये मतलब है, अगर आपने लेबल को 19 को रखना है, फीचर को इट्स अप टू यू। अगर आपने इस इनपुट शेप को कम रखना है इट्स अप टू यू। मतलब एक को रखना है तब भी ठीक है, तीन को रखना है तब भी ठीक है, सौ को रखना है you can do that if you have a power. यहाँ पे हमारे पास जो लेबल शेप आ रही है वो वन क्यों है? क्योंकि हम एक को प्रिडिक्ट कर रहे हैं। ये उन्नीस क्यों है? उन्नीस की बेस पे एक को प्रिडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये वाला जो है लूप, ये हमें ये वाली चीज करके देता है, जिससे हमें हमारे पास एक डेटा सेट क्रिएट हो जाता है। डेटा सेट कैसे क्रिएट होता है? कॉलम बन जाते हैं प्रेडिक्शन के भी इनपुट की बेस पे, राइट। अब होता क्या है, अभी अभी तक आपने क्या किया है, विंडो शेप की बेस पे डेटा क्रिएट किया है, अपने डेटा से एक डेटा क्रिएट किया प्रेडिक्शन का और बाकी चीजों का। अब आपने क्या करना है, आप बेस लाइन भी एक बनाते हैं, ठीक है, फिर आप उसके ऊपर अपना लीनियर मॉडल लगाते हैं and then you go towards some other steps. अब यहाँ पे जो मेन चीज है बेस लाइन की, जब हम ट्रेनेबल मॉडल यानी कि अपना पूरा मॉडल TensorFlow के थ्रू बनाना स्टार्ट करते हैं, उससे पहले बेहतर होता है कि हम अपनी बेस लाइन पॉइंट ऑफ कंपैरिजन बना लें कि कहाँ पे किस चीज को कंपेयर करना है। यानी कि इसका मकसद ये है कि आप बेस लाइन एक बना लें कि यार अगर इस पे चल गया ना तो बड़े डेटा सेट पे भी चल जाएगा, या इस पे अगर इतने से पॉइंट पे चल गया तो मेरे लिए कंपेयर करना अच्छा हो जाएगा कि अच्छा ये ये हाइपर पैरामीटर्स अच्छे चल रहे हैं, ताकि मैं बार बार दो दिन लगा के दोबारा से चेक ना करूं, ठीक है। So you have to make a base line. Base line होता है ना, स्टार्ट में आप कोई प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो बना के चेक कर लेते हैं। इसकी मिसाल ऐसे मैं देता हूँ कि अगर आपने गर्मियों का सीजन है और अगर आम का मुरब्बा बनाना है तो आप पहले थोड़ा सा बना के चेक करें कि मैंने बनाने आंदा कि नहीं, खा के चेक करें, अगर अच्छा बना ठीक है, फिर अवाम के लिए बनाएं। ये ना हो कि दस किलो आम का इकट्ठा ही बना के आप फिर कह रहे हैं आ जाओ खाएं, बाद में पता चले वो तो बना ही नहीं सही। गजरेले के साथ अक्सर ऐसा होता है, जो नए नए बनाना स्टार्ट करते हैं ना तो वो गजरेला अच्छा नहीं बनता, समटाइम्स ऐसे होता है, या तो नीचे लग जाता है, अक्सर औकात खीर भी नीचे लग जाती है। तो बेहतर यह है कि पहले थोड़ी सी अपने लिए बना के चेक करें, उस पर प्रैक्टिस करें, फिर आहिस्ता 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 पाँच किलो पे जाएं, फिर आगे जाएं। वरना ऐसे नाई को कौन कोई नहीं पूछता जो पहले दिन ही बैठता और देग बनाने बैठ जाए। तो you have to start with a pan and then go towards वड्डा पतीला और उसके बाद देग की तरफ मूव करें। तो बेस लाइन का मतलब ये अपनी बेस लाइन क्रिएट कर दें कि मैंने कौन कौन से पैरामीटर्स इसमें रखने हैं। नहीं भी करेंगे इट्स फाइन, लेकिन इट्स बेटर कि आप ये रखें। और ये सिंगल स्टेप मॉडल की जो एग्जांपल आपको मिल रही है ना यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ इनपुट, प्रेडिक्शन और लेबल्स एक एक है। अदर देन दैट अगर ये चौबीस चौबीस भी होता सेम थ्योरी चल रही होती, ठीक है।
ऑफ कोर्स यहाँ पे जब बेस लाइन बनती है तो उसके लिए अब आप एक क्लास बना सकते हैं कि हमारा ये वाले पैरामीटर्स हमारी बेस लाइन के अंदर आने चाहिए। तो आप अपने लेबल इंडेक्स बता देते हैं कि इस कॉलम पे हमारी बेस लाइन पहले चला के देखनी है, and then you can actually say कि इस बेस लाइन पे हमारा ये वाला फंक्शन और ये वाले कंपाइलेशन और ये वाला पैरामीटर आपने चलाना है, and then at the end आपका जो मॉडल है वो आप बेसिकली एवेल्युएट भी कर सकते हैं ऑन द सिंपल स्टेप, ठीक है। मतलब ये कि 19 पे चलाने से पहले किसी एक पैरामीटर पे चला के देख लें चल भी रहा है कि नहीं चल रहा, सिंपल सी बात। और उसको स्टेप भी आप देख सकते हैं, सिंगल स्टेप विंडो की बेस पे भी चला सकते हैं, एंड देन मूव ऑन, आप बड़े मॉडल पे भी जा सकते हैं। और यूजुअली ये होता है Time Series के अंदर जो एडवांस लेवल के लोग हैं वो सिंगल स्टेप मॉडल से शुरू करते हैं ताकि एक गो थ्रू हो जाए चीज़ें, और हर एक फीचर के ऊपर वो सिंगल स्टेप मॉडल लगा के देखते हैं कि इसकी नेचर कैसी है, उस हवाले से वो विंडो का साइज डिसाइड करते हैं, क्योंकि आपको ख्वाब थोड़ी ना आना है कि चौबीस छब्बीस की विंडो चलानी है या अठारह की चलानी है। So you have to try and run this things. और Time Series के अंदर सबसे बड़ा इशू ये है कि आपको समझना पड़ता है डोमेन नॉलेज को भी, डिफरेंट पैरामीटर्स को भी, और आपको खुद से सोचना पड़ता है कि कौन सा इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। ऑब्वियसली जब वेदर फोरकास्ट की बात होती है सबसे पहली चीज़ कौन से दिमाग में आती है? टेम्परेचर, ठीक है। तो डोमेन हर किसी बंदे के पास है ये कि मौसम अच्छा है टेम्परेचर ठीक है, मौसम गर्मी वाला है टेम्परेचर ज़्यादा है, मौसम सर्दी वाला है टेम्परेचर कम है। सो ये एक साइंस हमारे दिमाग में चल रही है। कभी भी फौरन ही जब भी वेदर की बात हो, बारिश की बात नहीं होती, टेम्परेचर की होती है, हवा की बात नहीं होती, टेम्परेचर की होती है। So that's why you have to start with something. यहाँ पे आप सिंगल स्टेप मॉडल यहाँ पे बनाते हैं, ठीक है, कॉलम आपने दे दिया, बेस लाइन फंक्शन के अंदर बेसिकली आप इनपुट और आउटपुट की वैल्यूज दे रहे हैं, और TensorFlow आपको केरास मॉडल इसी के अंदर इनपुट और आउटपुट की वैल्यू की बेस पे बना के दे रहा है, ठीक है। यू जस्ट डिफाइनिंग के हमारे पास ये वाला पैरामीटर है, उसकी बेस पे वो बेस लाइन मॉडल क्रिएट हो गया। इसी बेस लाइन के अंदर आप कंपाइल मॉडल लगा दें, कंपाइल कर लें इसको, मीन एब्सोल्यूट एरर को कर लें और मीन स्क्वायर्ड एरर रखनी है। क्यों यहाँ पे हमने एक्यूरेसी या दूसरी चीज़ें क्यों नहीं ली बाय द वे? क्योंकि ये Time Series रिग्रेशन की प्रॉब्लम होती है ना, अगर गौर किया जाए तो टेम्परेचर एक रिग्रेशन है। चले मुझे एक बात तो बताएं कि Time Series में क्लासिफिकेशन होती? चलें इस पे चेक कीजिएगा कि Time Series में क्लासिफिकेशन होती है, अगर होती है तो किस किस्म की होती है। बाइनरी तो ज़रूर होती है कि थ्रेशोल्ड आप लगा दें कि इससे ज़्यादा वैल्यू आई तो ये, इससे कम आई तो ये। मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन की कोई एग्जाम्पल आप मुझे बताइए।
सोच के बताइएगा, कोई मसला नहीं है, होता है, but we have to think about that. Okay, तो यहीं पे आपके पास मीन स्क्वायर्ड एरर और बाकी मॉडल भी चल जाएगा। ये जो मॉडल को चलाने का तरीका है और क्लास के साथ, this is an advance method. आप खुद से T F dot Keras dot model की लेयर्स बना के भी कर सकते हैं कि इनपुट इतनी है, आउटपुट इतनी है, और आप उसी के अंदर अपनी वैल्यूज ऐड कर सकते हैं। देन वही काम अगर 24 बाई 24 पे करना है, so here you go, you just need to add 24, 24 and 1, ठीक है। वन वन स्टेप का हमने कर लिया। नाउ आपके पास डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स आ गए। Now you can go towards bigger scale. 24 24 पे गए तो 0 से लेकर 24 तक आपके इनपुट्स हैं, वही आपकी प्रेडिक्शन है, यानी कि एक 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 की बेस पे प्रेडिक्शन चलती जाएगी। सही है। अब आप वो एक बच्चे को नहीं देख रहे, आप तीनों को देख रहे हैं जितनी आपके बाजू के नीचे आ रहे हैं। समझ रहे बात? तीन आपके स्टेप हैं। अब उसको देखने के बाद आप चेक करें, आपके पास टी जीरो से टी वन आ रही, टी वन से टी टू, टी टू से थ्री, थ्री से फोर, फोर से फाइव, एंड इस तरीके से काम चल रहा है। ये इनपुट है प्रेडिक्शन और ये लेबल ऑलरेडी पड़े हैं। इसका मतलब है जब लेबल आपके पास ऑलरेडी पड़े हैं, प्रेडिक्शन आपकी आ रही है, तो ये वही सीन नहीं आपके दिमाग में शायद चले कि सिंपल आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के पास वैल्यू होती है, उससे वो कंपेयर करके आपको मीन स्क्वायर्ड एरर या आपको एरर या लॉस दे रहा होता है। तो बेसिकली वही सिनेरियो है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे हर स्टेप को हम काउंट कर रहे हैं, हम फाइनल न्यूरॉन को नहीं देख रहे, हम यहाँ पे हर एक वैल्यू को साथ साथ देख रहे हैं कि इसका लेबल क्या था, अगले का लेबल क्या था, अगले का लेबल क्या था और अगले का क्या था। एंड इसके बाद आप क्या करते हैं, अब यहाँ पे चेक करें, 32 आपके क्या पास क्या है, बैच साइज, 24 आपके पास क्या है जी, शिफ्ट्स, 19 क्या है आपके पास, इनपुट, ठीक है, ये 1 क्या है आपके पास, लेबल है, ठीक है। अब आप खुद अंदाजा लगाएँ, अगर आपके पास 35,000 रोज हैं, उस पे आप ये 24 वाला काम कर रहे हैं और प्रेडिक्शन हैवी किस्म की हो रही है, ये आम न्यूरल नेटवर्क से ज्यादा कंप्यूटेशन नहीं लेगा। तो इसी वजह से Time Series के एनालिसिस के अंदर एक तो डेटा बहुत ज़्यादा लेना ज़रूरी होता है, सेकेंडली कंप्यूटेशन पावर आपकी स्ट्रांग होना ज़रूरी है, ठीक है, या तो टाइम आपके पास हो। सो इट इट टेक्स टाइम, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं लेगा कि दो दो तीन तीन दिन ले, इट टेक्स टाइम, मतलब एक डेढ़ घंटे के अंदर काम इजीली हो जाता है, मॉडल ट्रेन हो जाता है। सेम वही काम है, हमने फिर बेस लाइन बनाई 124 के ऊपर, और ये आप चेक करें जी आपके पास प्रेडिक्शन इस तरीके से आ जाएगी, ठीक है। ये 24 की प्रेडिक्शन साथ साथ आ रही है, अगर वन बाय वन की कर रहे होंगे वो भी आप ऐसे प्लॉट कर सकते हैं, जो ऊपर हमने प्लॉट नहीं की बाय द वे, हमने जो बेसिकली प्लॉट की है वन बाय वन की, वो ये वाली चीज़ प्लॉट की थी, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कि हमने ये सिक्स बाय वन की की थी, छः की बेस पे एक को कर रहे थे, ठीक है।
तो वो अगर करना है छह की बेस पे अगले एक को, तो you can do it like this. अगर आप 24 की बेस पे उन्हीं 24 को करना चाहते हैं जो उसके साथ साथ चल रहे हैं, you can do it like that. और अगर आप यही विंडो 48 की कर लेंगे तो ये 48 एट अ टाइम आपको नजर आएंगे और उसकी प्रेडिक्शन आएगी, एंड then 48 48 48 48 आगे चलते जाएंगे। तो आपके पास हर एक पॉइंट की प्रेडिक्शन आती है। अगर आप ये ट्रेंड फाइंड कर लें, यानी कि मशीन लर्न कर लें, देन यू कैन प्रेडिक्ट और फोरकास्ट द फ्यूचर वेदर या सम अदर स्टेप्स, ठीक है। यही वजह है कि आपका टेम्परेचर जो होता है वो बेसिकली अच्छे तरीके से परफॉर्म करता है। तो ये सिंपल लीनियर मॉडल है, आप इसको भी लगा सकते हैं कि आप कॉल बैक फंक्शन को यहाँ पे यूज कर लें, मैक्सिमम ईपॉक्स को बता दें, ठीक है, और बेसिकली आप यहाँ पे वन बाय वन की बेस पे आगे चलें, and then you can also put some simple linear model. वो क्या होता है जनाब, कॉल बैक फंक्शन लगाया आपने, मॉडल को यहाँ पे कंपाइल किया with mean squared error, and then आपने हिस्ट्री के बेस पे उसको सभी को यहाँ पे देख लिया। लीनियर फंक्शन आपको ये बताता है, चलें आप मुझे बताएं कि लीनियर हमने फंक्शन पढ़ा था वो क्या चीज़ देता है हमें आउटपुट में। अगर लीनियर मॉडल हम बनाते हैं तो हमें वो क्या चीज़ देगा, एक आउटपुट वैल्यू ही देगा ना सिंपली। तो ये वही काम यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। So it's not a bigger deal, आप सिंपली वही काम कर रहे हैं, सिक्वेंशियल बना के डेंस लेयर देते हैं, यूनिट इज इक्वल टू वन रख देते हैं, and then you actually compile the model इस तरीके से, और वहां पे विंडो का बीच में ही साइज दे देंगे। ये असल में फंक्शन के अंदर उन्होंने वही न्यूरल नेटवर्क लगाया जो हम सिंपली सेपरेट लगा रहे होते हैं। देन ये इपॉक्स चलेंगे एंड देन आप 24 पे चलाएंगे तो it will take more time, और ये आपके पास उस तरीके से लीनियर फंक्शन बना देगा। आप उसको प्लॉट भी कर सकते हैं कि कहाँ पे वैल्यू ज़्यादा है और कहाँ पे कम है, किसकी वैल्यू किस एक स्पेसिफिक पॉइंट पे कितनी आ रही है, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे आपके जितने भी पैरामीटर्स थे वो हैं, उनको भी आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं और उनकी बेस पे एक को भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। एट द एंड आपके पास लीनियर मॉडल जो है वो रन कर जाता है। इसके बाद अगर डेंस न्यूरल नेटवर्क बनाना है so you can do it like this, ठीक है। ये सिंपल एक उसकी फॉर्म है, आप वही काम करेंगे लेकिन आपके पास बेसिक जो काम होगा वो सिंगल स्टेप विंडो या विंडो जो है वो इसके अंदर आपने डिफाइन करनी है, ठीक है। हिस्ट्री के अंदर काम वही है, डेटा सारा वही है, विंडो बनाना मेन मकसद था जो आपने यहाँ पे मॉडल के अंदर लगानी, ठीक हो गया। सिंगल स्टेप विंडो जो पहले बनी हुई है वो हम लगाएंगे तो हमारे पास इस तरीके से डेंस न्यूरल नेटवर्क जो हमारा बन जाएगा, ठीक है। मल्टी स्टेप डेंस बनाना है तो इट्स अप टू यू कि आप तीन की बेस पे मॉडल को जनरेट करें और तीसरे को चौथे को प्रेडिक्ट कर लें। You can do that one as well. उसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टी स्टेप डेंस में हम अपनी विड्थ बता देंगे स्टार्ट में कि कितनों को कन्वोल्यूट करना है, यानी कि इकट्ठा करना है।
मैं चाहता हूं कि तकरीबन 50 पिछली वैल्यू की बेस पे मेरे पास एक वैल्यू आए और उन सभी का इकट्ठा वेट मेरे पास आए। So that's how we do this thing. तीन हमने विड्थ वहां पे रख ली कॉन्वोल्यूट की, या कॉन विड्थ इसको बोल देते हैं, ये कितने आपने इनपुट की बेस पे करना है। बेसिकली टी जीरो, टी वन और टी टू की बेस पे टी थ्री को प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तीन की बेस पे अगला चौथा प्रेडिक्ट करना, ठीक है। और हमारे पास लेबल भी उसका मौजूद है। आपको क्या लगता है कि ये मॉडल ज्यादा एक्यूरेट होगा या सिंगल स्टेप मॉडल ज्यादा एक्यूरेट होगा या 24 वाला एक्यूरेट होगा? 24 वाला भी बेसिकली एक एक को प्रेडिक्ट कर रहा है, लेकिन 24 एक दफा चला। Multi step will be more accurate. क्यों? क्योंकि पिछली कई चीजों की वजह से इसकी प्रेडिक्शन आ रही है। और याद करें मैंने आपको एक लॉन्ग टर्म मेमोरी पढ़ाई थी, लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी, वो उसकी वजह ही ये थी कि कुछ चीजें पिछली दो तीन वैल्यू पे भी डिपेंड करती। होता है ना अक्सर, अक्सर औकात बुजुर्गवार जो हमारे इलाकों में होते हैं, अब तो खैर बुजुर्ग वैसे ही नापैद हो रहे हैं, पता नहीं ऐसे ही बड़े हो रहे हैं इस तो, तो वो अक्सर कहते होते थे इधरों बदल आए आज मींह पेगा। होता है ना ऐसे, अगर आपने सुना हो ये बात कि फलां शुमाल से बादल आ रहे हैं आज बारिश होगी, उन्होंने कितना पता चल जाता सी। अक्सर औकात अम्मियां भी कह रही होती हैं घर पे, आपको याद होगा ठंडी ठंडी हवा चल रही है, एवं नाम ले देना पास वाले इलाके का, लगता है वहां बारिश हो रही है। तो ये सारी चीजें हैं वो कैसे पता चल जाती हैं लाइफ के एक्सपीरियंस के साथ। तो इसका मतलब ये है कि बारिश कहीं पे हुई, हवा कहीं से चली, लेकिन आपको पता चल गया, यानी कि आपके पास जो वैल्यू आ रही है वो दो तीन स्टेप पीछे से आ रही है। हम ये कभी नहीं कहते कल बारिश हुई थी आज भी होगी, ऐसा पॉसिबल है? ऐसा पॉसिबल है कि कल बारिश हो और हम प्रेडिक्ट कर लें आज भी होगी? नहीं ना। क्यों? क्योंकि बारिश के लिए आपको काफी पैरामीटर्स और उनकी लॉन्ग टर्म मेमोरी भी साथ में चाहिए कि बादल कहाँ से चल के मूव करके आए हैं, बारिश होने के लिए जो तासुरात का कायम होने होते हैं क्या वो हो रहे हैं, प्रेशर उतना मेंटेन हुआ है या नहीं हुआ। सो इस वजह से आप मल्टी स्टेप डेंस मॉडल जो है उसे क्रिएट करते हैं यूजिंग डिफरेंट इनपुट फीचर्स, ताकि आपके पास पिछले पाँच सात दिन का डेटा हो जिसकी बेस पे जो अगला प्रेडिक्ट करें। और ये मैं पाँच सात दिन नहीं कह रहा, बेसिकली आपके पास सालों का डेटा होता है, तो उन सभी को अगर ऐड करेंगे तो उतना आपका मॉडल फिट हो जाएगा। अब आपने ये भी नहीं करना कि मैं भाई एग्जैक्टली तीस डिग्री है तो तीस से इकतीस नहीं मैंने प्रेडिक्ट करना, तीस होना चाहिए। और आप इसी बात के पीछे पूरा दो दिन वेट करते रहें, तीन दिन वेट करते रहें कि मेरा मॉडल ट्रेन हो रहा है, और तीन दिनों में वो दिन ही गुजर जाए, मतलब ਤੁਹਾਨੂੰ ओरिजिनली पता चल जाए कि इतना टेम्परेचर था। तो ऐसी मॉडलिंग नहीं करनी हमने। वी नीड टू कैलकुलेट कि कितना हमारे रिसोर्सेज यूज होने हैं और कब तक हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं। थोड़ी सी एरर के चांसेस होते हैं, कभी भी हंड्रेड परसेंट आप एक्यूरेट नहीं हो सकते। नहीं तो यूके वालों से पूछ लें, यहाँ पे बारिश बताई होती है तब होती नहीं, जब नहीं बताई होती तब हो जाती है। और वहाँ पे वेदर का कोई मतलब है ही नहीं पुरसाने हाल, कब जब मर्जी बारिश हो जाए, जब मर्जी वहाँ पे आंधी आ जाए। आंधी से मुराद ਸਾਡੇ ਵਾਲੀ आंधी नहीं ਜਿਹੜੀ ਹਨੇਰੀ ਹੁੰਦੀ है, मतलब तेज हवाएं चलने लग जाए। सो अक्सर औकात साहली इलाकों पे ये काम होता है। So sometimes prediction work, sometime नहीं। ठीक है जी, मल्टी स्टेप की समझ आ गई। विंडोइंग का चक्कर है बेसिकली कि इनपुट को कॉन्वोल्यूट करके आप तीन लेयर्स के अंदर लेके आ रहे हैं and that's it. Input width आपने ये वाली बतानी है इस तरीके से कि कितनी इनपुट विड्थ है, कितनी आपकी लेबल विड्थ है, शिफ्ट है, and then you will have to create your model like this. ठीक है, सिक्स और वन का जो मैंने ऊपर फॉर्मूला बताया था वो बेसिकली कन्वोल्यूट करके आपको बताया जा रहा था। वन बाय वन का क्या होता है कि एक के बाद एक, एक बाद एक, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर इस तरीके से प्रेडिक्ट हो। ये तीन मिलके चौथे को प्रेडिक्ट कर रहे हैं। यहाँ पे भी तीन वैल्यूज मिलके चौथे को कर रही हैं, यहाँ पे भी तीन मिलके चौथे को प्रेडिक्ट कर रही हैं, और इसकी वजह से इसकी एक्यूरेसी भी ज्यादा होती है। अगर आप पीछे दस वैल्यूज रख लें उसकी और भी एक्यूरेसी हो जाएगी। आपको भी पता है फीचर जितने ज्यादा हों उतना लेवल अच्छा होता है। ठीक है, तो ये आप पे डिपेंड करता है अब आपने कितनी लेयर्स लेके चलनी है हिस्ट्री में प्रिडिक्ट करने के लिए फ्यूचर को। ठीक है, okay. Multi step dense model कुछ इस तरीके से बनता है, बड़ा सिंपल सा है, इतना कोई इसमें कोई बड़ी साइंस नहीं है। आप बेसिकली क्या करते हैं, आप सिक्वेंशियल लेयर बनाते हैं और उसके अंदर अगर आप चाहें तो अपनी टाइम और बाकी फीचर्स को ऐड करके उनको मल्टीप्लाई करके आप यहाँ पे लिख सकते हैं मेरे पास टोटल कितने न्यूरॉन्स मैंने यूज करने हैं। ठीक है, और otherwise you can use this direct flatten layer, फिर बाद में अपने यूनिट्स बता दें, देखिए मैंने बत्तीस रखने हैं, एक्टिवेशन ज़्यादातर रेलू ही चलेगा। रीज़न क्या है? रीज़न ये है रेल्यू एक्टिवेशन फंक्शन यहाँ पे क्यों चलना है, क्योंकि आपके पास जो वैल्यू आ रही है वो एक स्पेसिफिक आउटपुट के अंदर आती है। रेल्यू कितने से कितने तक हमें वैल्यूज देता है जी? जीरो से ऑनवर्ड, ठीक है, जीरो टू इन्फिनिटी। इसका मतलब जब भी हमने पॉजिटिव वैल्यू देखनी है हम कौन सा फंक्शन देखेंगे? रेल्यू। नेगेटिव देखनी है तो क्या करेंगे? पैरामेट्रिक रेल्यू भी देख सकते हैं। इसके अलावा कौन सा फंक्शन है जो नेगेटिव वैल्यू हमें बता देता है? चलें सोचिएगा इसके बारे में। वो जो एक डायग्राम थी ना वो मैंने आपको बताई थी, जीरो से नीचे जब लेफ्ट साइड पे हम जाते हैं तो दो तीन फंक्शन वहां पे मूव कर रहे हैं। लीकी रेलू है, पैरामेट्रिक रेलू है, इसके अलावा एक और था एस टाइप था, आप चेक कर लीजिएगा। सिग्मॉइड जीरो से नीचे नहीं जाता, क्या हो गया? जीरो टू वन होता है सिग्मॉइड, तो खुदा दे बंदे हो।
कोई मसला नहीं है। टेन एच को देखिएगा एक दफा ना, आपको समझ आ जाएगी। ओके, नो इशू। यहाँ पे बाय द वे हम आउटपुट के लिए यूनिट वन रख रहे हैं, इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि आपके पास नहीं, सिग्मोइड का एस नहीं बोला था मैंने, वो कोई और एस बोला था, वो भी देख लीजिएगा। यहाँ पे हमारे पास T F dot Keras dot layers dot dense unit is equal to one, यानी कि एक न्यूरॉन क्यों रखा है हमने, क्योंकि हमने लीनियर एक्टिवेशन फंक्शन यूज किया बेसिकली, जो वैल्यू आ रही है ऐसे उठा के बाहर आउटपुट कर दो, और यही रिग्रेशन के अंदर होता है, ठीक है। तो आप ये आउटपुट, अगर आपकी डायमेंशन वन है आउटपुट की तो आप एक रखेंगे, अगर आपने मल्टीपल फंक्शंस को प्रेडिक्ट करना है, मल्टीपल आउटपुट्स को प्रेडिक्ट करना है, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, इसके न्यूरॉन्स की वैल्यू जो है वो डिफरेंट चेंज करते जाएंगे, ठीक है। And then you have to see कि ये किस तरीके से आपके पास फाइनल रिजल्ट देता है। एंड देन इनपुट शेप और आउटपुट शेप के लिए आप बेसिकली इस तरीके से चेक भी कर सकते हैं कि आप उन्नीस फीचर्स के बेस पे एक को प्रेडिक्ट कर रहे हैं, तीन आपका स्टेप साइज है, यानी कि तीनों को मिला के आपने चौथा बताना है। आप यहाँ पे सिर्फ चेंज कर दें ना पंद्रह, तो पिछले पंद्रह हो जाएंगे। ये जो मैंने कॉन्वोल्यूशन का साइज आपको बताया था, कॉन्विड्थ, ठीक है। अगर आप इसको चार रख देंगे चार हो जाएंगे, बीस रख देंगे बीस, सौ रख देंगे सौ, दस हजार रखनी है दस हजार हो जाएंगे, doesn't matter, but be careful, इन्नी ना रखिएगा क्योंकि स्टार्ट वाली फिर मिस हो जानी है आपकी। टी थ्री की बेस पे फोर, चौथी आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं, वन टू थ्री नहीं आप प्रेडिक्ट कर पाएंगे फिर, समझ रहे हैं बात को कि नहीं? अगर आपने सौ रख ली, पहले सौ यूनिट आया, इस वजह से फिर आपको वन टू वन स्टार्ट से चलाना पड़ेगा। अब समझ आई वन टू वन क्यों यूज होगा वन स्टेप मॉडल, क्योंकि वो हर एक वैल्यू को प्रेडिक्ट करेगा। फिर आप चलाएं दूसरा model which is this one multi step model, और इसके अंदर आप क्या करते हैं, डेंस लेयर के अंदर कॉन्वोल्यूशन लेयर को स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपके पास वन बाय वन वाली भी सेव है, दूसरी भी सेव हो जाएगी। ओके, फिर आप इस तरीके से प्रेडिक्ट करते हैं। तीन की बेस पे चौथी आपके पास ये लेबल ओरिजिनल है, ग्रीन वाला, प्रेडिक्शन यहाँ पे आ रही है। So sometimes it's not really near to the original label. लेकिन एक बात याद रखें, न्यूरल नेटवर्क क्या करता है, पहला आपको गलत बताएगा, दूसरा थोड़ा सा करीब होना स्टार्ट हो जाएगा, तीसरा इनका और डिफरेंस करीब होना स्टार्ट हो जाएगा, because you are running an adaptation model, ठीक है। तो वो लेबल्स की बेस पे आपको करेक्ट एक, एक मॉडल को डिफाइन कर लेगा और एट द एंड आपके पास एक ट्रेंड की वजह से ये चीजें क्लोज होना शुरू हो जाएंगी, प्रेडिक्शन और लेबल। स्टार्ट स्टार्ट में गलत होगा, डोंट वरी अबाउट दैट। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपके पास सिर्फ एक महीने का डेटा, आप स्टॉक प्रेडिक्ट करने निकले हुए हैं।
अगले बंदे ਦੇ पैसे डुबाने वास्ते। सो एक महीने का data is not enough for that. ये जो बैंकों का डेटा है ना, ये इंतहाई ज़बरदस्त डेटा है। अगर कोई बैंकों वाले इससे कोई आउटपुट अच्छी लेना चाहे, मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ। अगर आपको पता चल जाए कि किस बंदे ने, हमारे हमारे वहाँ पे है एक पिज्ज़े वाला स्टोन ऑफ फैसलाबाद के अंदर, या पिज़्ज़ा हट से पिज़्ज़ा ऑर्डर किया है ऑनलाइन और उसने कार्ड से पे किया है, अगर आपको पता चल जाए महीने में कितने पिज़्ज़े ये खाते हैं, तो आपकी प्रिसीजन मार्केटिंग कितनी स्ट्रांग हो जाएगी, आपको पता है। आप दिल करे, सिर्फ मैं पिज़्ज़ा की बात कर रहा हूँ, फिर वो शॉपिंग भी करते हैं, फिर वो और भी काफ़ी काम करते हैं। इसी वजह से अक्सर औकात आपने देखा होगा कि फलां कार्ड से पे करें तो आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है, फलां कार्ड से पे करें फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट है। तो वो वो रेगुलरिटी के अंदर भी चीज़ें लाते रहते हैं। लेकिन अगर किसी के पास बैंक का डेटा है ऐसा, आप में से काफ़ी लोग हैं जो बैंकिंग से रिलेटेड काम करते हैं, तो प्लीज़ उस पर कोई फॉरकास्ट मेथड या मॉडल लगाना स्टार्ट करें और कुछ आउटपुट लें उससे, ठीक है, which would be really easy. Bank का डेटा कोई भी हो सकता है, कस्टमर कहाँ पे कितना स्पेंड कर रहे हैं और वो साल के किस महीने में ज़्यादा स्पेंड कर रहा है, स्पेसिफिक कस्टमर यूनिक आईडी के साथ, अगर आप उसको प्रेडिक्ट करना स्टार्ट कर दें तो क्या ही बात है, ठीक है, ज़बरदस्त। अगर मॉर्ट इसको बोलते क्या है, मॉर्गेज बोलते हैं, मॉर्गेज, अच्छा मेरी इंग्लिश बहुत ख़राब है, सॉरी। मॉर्गेज का अगर आपके पास डेटा है तो आप भाई कमाल कर सकते हैं इस पर। There are many data set out there, बस खुदा के बंदे बस बैंक वाले अपने पास रखते हैं, ना कुछ करते हैं ना किसी को करने देते हैं। तो अगर हमें वो वैसे भी डेटा दे दें, अगर किसी का लिंक कहीं पे पड़ता है तो डेटा ज़रूर निकलवाएं। आप में से काफ़ी लोग हैं जो बैंकिंग सेक्टर में हैं और उस पर प्रोजेक्ट करने की हम कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। ओके, ये तो मल्टी स्टेप डेंस मॉडल था। अब बात करते हैं जनाब अपना, चले मैं ना स्टार्ट करने से पहले, इसको स्टार्ट करने से पहले आपको ये बता दूं कि आप कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क तो हमने पढ़ा है ना, आप उसके थ्रू भी ये काम कर सकते हैं, but you have to use some kind of filters जो आपके डेटा को विंडो के अंदर कन्वर्ट करके उसकी वैल्यू को आगे यूज करके लेके जाएंगे। तो सी एन एन भी आप यूज कर सकते हैं, सिर्फ आपकी डेटा की विंडोइंग आपने बतानी है और फिल्टर का साइज बताना है, कर्नल का साइज वो रखना है जो आपकी, अच्छा फिल्टर, यार मेरा ना पेन इस पे नहीं चल रहा वरना मैं आपको बताऊं, फिल्टर और कर्नल साइज, अगर आप इसको, मैं अपनी स्क्रीन दूसरी शेयर करता हूं उस पर पेन चलेगा मेरा।
सी एन एन तो सभी को याद है कि नहीं? सी एन एन याद है ना? हमारा इस तरीके से डेटा होता था मैट्रिक्स का, ऐसे ही है, ये तस्वीर का डेटा हमारा, और इसके ऊपर कर्नल साहब ऐसे मूव करते थे इधर वाली साइड पे, फिर आगे आगे आगे, ठीक है। अगर आपके पास time series का डेटा कुछ इस तरीके से है और आपका कर्नल मैंने आपको बोला है कि वो लेयर्स हैं जितनी आपने इकट्ठी करके अगला रिजल्ट देना, थ्री बाय थ्री नहीं होगा, वो मैट्रिक्स था ना तस्वीरों के अंदर, तब हमने थ्री बाय थ्री का रखा था। यहाँ पे क्योंकि हमारे पास वन डायमेंशन है तो हम क्या करेंगे, थ्री रख देंगे कर्नल का साइज, ठीक है। तो अब क्या करेगा, ये फिल्टर यहाँ से तीन पे चलेगा, चौथे को प्रेडिक्ट करेगा, फिर अगले तीन पे चलेगा, चौथे को प्रेडिक्ट करेगा, फिर अगले तीन पे चलेगा, चौथे को प्रेडिक्ट करेगा। तो इस तरीके से आपका कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क इस, इस डेटा पे काम करता है। तो आपको ना तो इसको कन्वर्ट करने की जरूरत है तस्वीरों को मैट्रिक्स के अंदर, आप सिंपली अपने डेटा सेट को ही, विंडोइंग को ही यूज करते हुए ये काम कर सकते हैं, ठीक है। इस वजह से आप फिल्टर अपना बता दें कितने यूज करने हैं, एंड देन कॉन्वोल्यूशनल विड्थ जो आपके तीन है चार है जितनी भी आप यूज कर सकते हैं, and then at the end बाकी सारी चीजें वही हैं। तो इस तरीके से आपका कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क इस पे काम कर सकते हैं, ठीक है। मतलब time series के अंदर हमने सिंपल मॉडल देखा, ए एन एन देखा, लीनियर मॉडल जिससे हमने बनाया था, फिर हमने मल्टी स्टेप मॉडल देखा, वो भी आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क था। अब देखा हमने convolutional neural network. And then अगर हम रिकरेंट न्यूरल नेटवर्क की तरफ जाएं, ये भी तो काम कर सकते हैं ना। अगर आप गौर करें, हमारे पास T zero, T one, T two, T three से लेके टी ट्वेंटी थ्री तक का सारा डेटा आ गया, ठीक है। उससे हमारा मॉडल को हमने सारा डेटा दिया। फॉर एग्जांपल टी जीरो आया, इसकी हिडन स्टेट आगे गई, टी वन आया और टी जीरो की भी लॉन्ग टर्म मेमोरी या शॉर्ट टर्म मेमोरी साथ जा रही है। आर एन एन जब हमने पढ़ा था वो भूल गए हो। ये देखें यहाँ पे ये इनपुट आई जीरो, पीछे से हमारे पास इसकी वो रैंडम वो होती है हिडन स्टेट, ठीक है। अगर हम यहाँ पे टी वन लेते हैं, पीछे से हमारे पास टी जीरो की हिडन स्टेट आ रही है, टी टू लिया इसकी आ गई, टी थ्री लिया इसकी आ गई, टी फोर लिया, so on so forth, T twenty three तक गए इसकी आ गई। अब ये टोटल हमें प्रेडिक्ट क्या करेगा, ट्वेंटी फोर्थ को प्रेडिक्ट कर देगा। लेकिन अगर आप गौर करें, हमारे पास पिछला सारा डेटा ऐड होता जाएगा और एक्यूरेसी में चेंज आती जाएगी। यानी कि अगर पहले की वैल्यू प्रेडिक्ट कर रहा था, दूसरे की वैल्यू प्रेडिक्ट कर रहा था, तीसरे की कर रहा, चौथे कर रहा था, पांचवें कर रहा था, अगर हम और इनकोडर और डिकोडर का तो पता है ना आपको, जो मैंने बताया था आपको कि सारा डेटा एक दफा इनकोड होगा, उसके बाद वो डिकोड करेगा इनटू वन लेवल।
अगर आप चाहें तो टी जीरो से डायरेक्टली टी वन को प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं, that's not a big deal. जैसे हमने स्टार्ट में आर एन एन के बेसिक मॉडल से किया था, ता की बेस पे कैट, कैट की बेस पे आगे, फिर सो ऑन एंड सो फोर्थ हमने प्रिडिक्ट किए थे। So this is what we can do with this model. तो हमारे पास सिंगल भी आ सकती है, जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप चाहते हैं स्टैक नहीं करना तो आप डायरेक्ट सिंगल वैल्यूज को भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहें कि सारे के सारे की वैल्यू को वार्म अप में लगाएं और आगे प्रेडिक्ट करें, you can do that one as well. और सेम सीन हमारे पास वार्म अप का कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क के अंदर भी चला सकते हैं आप। आपने जितनी लेयर्स को रखना है वहां पे वार्म अप के लिए, you can take that one as well. Warm up का मतलब होता है कि उससे पिछली लेयरों का डेटा जो है उससे प्रेडिक्शन कोई नहीं लेनी, लेकिन उसके वेट्स और कैलकुलेट बाकी जो बाइसेस हैं उनकी बेस पे अगले का वेट और बाइसेस कैलकुलेट करना। यानी कि टी जीरो से लेके टी ट्वेंटी थ्री तक जितना भी हमारे पास डेटा आ गया है वो एक आउटपुट में चेंज हो, यानी कि उस सारे पॉइंट से सीख के आपको रिजल्ट दे। मतलब ये कि अगर आप रोजाना बच्चे को सिखा के रोजाना टेस्ट लेंगे तो उसकी एक्यूरेसी कितनी होगी, यू कैन सी दैट। एक बच्चे को भी एबीसी पढ़ाई है, थोड़ी देर बाद कहें चलो भी सुनाओ उसको, भाई थोड़े दिन ट्रेन करो, पाँच सात दिन दस दिन लगाओ, फिर it will work fine. Same analogy यहाँ पे है, टी जीरो पढ़ाई उसको, हाँ भी याद है याद है, okay, T one T two पढ़ाई until T twenty four, T twenty three sorry. जैसे हमने यहाँ तक पढ़ाया, बच्चा वार्म अप हो गया, हाँ जी भी क्विज हो जाए, टेस्ट हो जाए, देन इट्स फाइन। समझ आई बात की? सो आप डेली बेसिस पे भी या एक टाइम स्टेप की बेस पे भी ले सकते हैं और बाकी जितने भी स्टार्ट में टाइम स्टेप्स हैं उनकी बेस पे। And then you can run an L S T M model as well, जिस पे आप लोगों से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ अपना कोड ज़रूर बनाइएगा इस, जो आप में से काफ़ी लोगों ने नहीं बनाया। I am really proud to proud to say that. ज़ाहिर बात है ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਮੰਨਣੀ ਕਿਸੇ ਦੀ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਕਹਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਲਾਣੇ, समझते हो ना? गलत बात है यार, आप लोग काम किया करें, कोई मुश्किल मॉडल नहीं है एल एस टी एम, लेकिन आपने पढ़ना है तो होना ही, ठीक है। तो अभी भी मैं इसी वजह से छोड़ रहा हूँ ताकि आपको पता लगे कि किस तरीके से एल एस टी एम काम करता है। ओके हो गया। एल एस टी एम आप लगाएंगे तो क्या होगा, लॉन्ग शॉर्ट टर्म मेमोरी चलेगा, यानी कि आप पीछे जितनी मर्जी वैल्यूज आपके पास हैं आप लगा सकते हैं। अब मुझे बताएं, एक क्वेश्चन मेरा आप लोगों से, time series analysis के लिए कितने और कौन कौन से न्यूरल नेटवर्क को हम यूज कर सकते हैं?
समझ आई बात की जो मैं कहना चाह रहा था? हमने स्टार्ट आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क से लिया, सीएनएन भी लगाया, उसकी थ्योरी भी मैंने आपको बताई कि यार वो फिल्टर ऐसे मूव करेगा उस पर, वहां पे हमारा मैट्रिक्स के ऊपर करता था वैल्यूज पे, यहाँ पे हमारे पास Time Series के एक डायमेंशन के ऊपर मूव करेगा, ठीक है। दूसरी चीज आरएनएन के अंदर मैंने आपको बताया कि पिछली हिडन स्टेट आएगी, क्योंकि पिछले वेदर के डेटा या किसी भी डेटा का पिछला लिंक भी होता है। एलएसटीएम भी आप लगा सकते हैं, जीआरयू ग्रू जो है वो लगा सकते हैं इस पे या नहीं लगा सकते, दैट्स आल्सो ए क्वेश्चन। लेकिन आ, आप इस पे क्या कहते हैं? जब एलएसटीएम लग सकता है तो जीआरयू लग सकता है ना? सिर्फ यार वो जीआरयू जो है an updated form of LSTM है, अगर आपको याद हो। लेकिन अगर डेटा बहुत बड़ा है, यानी कि सीक्वेंस पीछे पंद्रह साल की है आपके पास, तो फिर आप एलएसटीएम ही यूज करेंगे। जीआरयू जो है वो छोटे डेटा सेट के लिए, अगर आप आपने वो क्लास गौर से देखी हो जिसके ऊपर मैंने बताया था कि डेटा अगर छोटा हो, यानी कि एनएलपी का छोटा मोटा डेटा सेट, यानी कि एक आधा पेपर हो गया, दो तीन पेजेस हो गया, ऐसे हो गया, उस तरह का डेटा सेट, ठीक है, यानी कि थाउजेंड्स में वर्ड्स अगर हों, चलो मिल, आप मिलियन में भी लगा सकते हैं, लेकिन Time Series के डेटा में आप अगर पॉइंट कैलकुलेट करने बैठेंगे ना एक यूनिट के पॉइंट, तो आपको समझ आएगी। जैसे हमने इसके कैलकुलेट किए थे सिक्स मिलियन की अगर रोज हैं मल्टीप्लाइड बाय उन्नीस करें तो कहाँ पे काम जाता है, वी छिका एक सौ वी तो विचों उन्नीस कर लो तो तकरीबन एक बिलियन के करीब यूनिट, ठीक है, ओके। तो अब मैं आपको यहाँ पे जो चीज बताने लगा हूं ना, जो आपका क्वेश्चन है केड़ा मॉडल किथे लाना है, कौन सा मॉडल कब यूज करना है, भाई जितने साइंसदान हैं सारे ये कहते हैं, खास तौर पे डेटा साइंटिस्ट जो है मैं उनकी बात करूंगा, कि सारे लगाओ, परफॉर्मेंस चेक कर लो, एंड here you go. इसमें से कौन सा सबसे बेस्ट परफॉर्म किया है वैलिडेशन एंड टेस्ट की बेस पे? ये हमारी मीन एब्सोल्यूट एरर है, कौन सा बेस्ट परफॉर्म किया है? अगर आप गौर करें तो सबसे कम एरर आई है एलएसटीएम की, and it it was expected. आपको पता है एलएसटीएम क्या करता है, लॉन्ग टर्म मेमोरी को लेके चलता है साथ, ठीक है। कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क भी कर सकता है, लेकिन वो उसके अंदर फिल्टर्स आ जाते हैं। तो that means time series के लिए most of the time time आपका आरएनएन या आपका एलएसटीएम जो है मॉडल वो बेस्ट काम करता है, ठीक है। आप ग्रू भी ट्राई करके देख सकते हैं, देयर आर मैनी अदर्स, लेकिन एलएसटीएम के ऊपर लोग काफी काम करते हैं, तो अगर आप वो यूज करना चाहें दैट्स दैट्स बेटर। सबसे कम बेस लाइन ने रिजल्ट दिया। आपको पता है कि बेस लाइन मॉडल क्या कर सकता है, वो बेचारा एक एक करके सभी को प्रेडिक्ट कर रहा है जितना उसके पास रिसोर्सेज हैं। लीनियर ठीक है, नॉर्मल है।
डेंस लेयर ने भी अच्छा किया है, मल्टी स्टेप डेंस ने भी तकरीबन सेम सेम किया है, कॉन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क ने भी सही किया, लेकिन टेस्ट के रिजल्ट खराब हैं कंपेयर टू वैलिडेशन। एलएसटीएम की जितना वैलिडेशन के अंदर गलती थी तकरीबन उतनी ही टेस्ट के अंदर है, तकरीबन उतनी। मतलब ये कि वो ट्रेनिंग के दौरान इतना सीख गया है कि वो टेस्ट के दौरान अच्छा परफॉर्म किया, कुछ ज्यादा हैंकी पैंकी नहीं मारी उसने। एंड कीप इन माइंड, हमने अभी सिर्फ 24 की विंडो रखी है, इससे ज्यादा नहीं रखी। जस्ट इमेजिन आपकी विंडो साइज बड़ा हो जाता है, फिर it will work even better, लेकिन कंप्यूटेशन की कॉस्ट के ऊपर, ठीक है। सो, इस तरीके से आप इसको देख सकते हैं और इसकी वैल्यूज को भी प्रिंट करवा सकते हैं। And here you can actually see कि 0.514 इसकी वैल्यू आ रही है किस चीज़ की आपके पास, परफॉर्मेंस आइटम्स की, खास तौर पे कि आपकी जो मीन एब्सोल्यूट एरर या डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स हैं वो किस तरीके से यहाँ पे प्रेजेंट हो रहे हैं, ठीक है। ये तो था हमारा single output model, single output model यानी कि एक सिंगल स्टेप को प्रिडिक्ट करना, उसकी बेस पे आगे चलना। मल्टी स्टेप मॉडल क्या होगा उसको देखते हैं आप। ये मैं थ्योरेटिकली चीजें आपको समझा रहा हूँ, फिर इसकी Coding आप भी करेंगे, हम भी करेंगे, और इसको प्रॉपर एक और डेटा सेट पे सेम थ्योरी को अप्लाई करके देखेंगे। तो ये ना समझे कि आज पढ़ लिया और ख़त्म, नहीं, आपको डेटा सेट का मैं लिंक दूंगा, आपने ये वहां पे प्रैक्टिस करना है, and then we will do it together, ठीक है। मल्टी स्टेप मॉडल क्या होगा, आपको क्या लगता है? सिंगल टाइम स्टेप प्रेडिक्शन के ऊपर हमने क्या किया था, हमने वन आवर पीछे से लिया, अगले एक घंटे को प्रिडिक्ट कर रहे थे, एक की बेस पे अगला। मल्टी टाइम स्टेप प्रेडिक्शन क्या होगी? In multi time step prediction the model needs to learn to predict a range of future values. समझ आई बात की या नहीं? हम सिंगल स्टेप को अभी तक परफॉर्म करते आए हैं, यानी कि अगर पीछे छह हैं तो सातवां प्रेडिक्ट हो रहा है, पंद्रहवां नहीं हो रहा। एक है तो दूसरा प्रेडिक्ट हो रहा है, दसवां नहीं हो रहा। एक स्टेप को प्रेडिक्ट कर रहे थे। सिंगल स्टेप मॉडल का मतलब है कि पिछलों की बेस पे एक स्टेप को आगे प्रेडिक्ट करना, सही है। शिफ्ट का मतलब यह था कि पिछले कितने लोगों की बेस पे अगला प्रेडिक्ट करना। अब यहां पे हम क्या करेंगे, Thus, unlike single step model where only a single future point is predicted, a multi-step model predicts a sequence of the future values. वो लोग जो पूछते थे कि एक साल की बेस पे क्या अगला पूरा महीना प्रेडिक्ट हो सकता है, here is the answer. उसको बोलते हैं मल्टी स्टेप मॉडल। आप कर सकते हैं प्रेडिक्ट, उसको मल्टी स्टेप मॉडल बोला जाता है। मल्टी स्टेप मॉडल के अंदर आपने बाकायदा बताना है कि कितने आउटपुट स्टेप लेने हैं आपने, कितने स्टेप की बात करनी है।
सही है? मैं दोबारा से इस बात को बता दूं, unlike single step model where only a single future point is predicted, a multi-step model predict a sequence of the future values. Sequence क्या होती है? सीक्वेंस होती है आपके पास एक तरतीब, यानी कि अगर मैं बात करता हूं कि मुझे अगले फ्यूचर के 24 वैल्यूज को प्रेडिक्ट करना है, तो मैं 24 जब लिखूंगा इसका मतलब ये नहीं कि 24 वहां प्रेडिक्ट हो रहा है, इसका मतलब ये है कि वहां से स्टार्ट होके 24 तक प्रेडिक्ट हो रहा है। तक और वहां में फर्क है। बारहवां, ट्वेल्थ, चौदहवां, फोर्टीन्थ, सोलहवां, सिक्सटीन्थ। लेकिन अगर सीक्वेंस ऑफ 16 बोला जाएगा तो वो 1 से 16 तक होगा। तो इस बात को आपने समझना, ये नहीं समझना कभी भी कि मैंने 24 स्टेप मॉडल का कर लिया, मल्टी स्टेप मॉडल, और मेरा वो एंड पे 24वां प्रेडिक्ट हो रहा है। नहीं, 24 इकट्ठे प्रेडिक्ट होंगे, ठीक है। Okay, so there are two rough approaches. Single shot prediction where the entire time series is predicted as once. समझ आई बात की? दो अप्रोचेज हैं। एक तो ये कि इंटायर time series को एक ही दफा प्रेडिक्ट कर लो, सिंगल शॉट, एक ही शॉट में सब कुछ, ठीक है। वो आपने देखा होगा ना बिलियर्ड के अंदर अक्सर औकात वो चीनियों की तस्वीर वीडियोस अपलोड हुई होती हैं, वो एक शॉट ओपन करते हैं, वो सारी की सारी 9 की 9 बॉल्स जो हैं वो पॉट हो जाती हैं। तो सेम वही चीज़ के सिंगल शॉट में अपना मॉडल भी ट्रेन है और सारी प्रेडिक्शन आ गई। अब यहाँ पे आपको समझ आनी है जो मैं अरीमा सरीमा वरीमा की बात कर रहा था, वरीमा नहीं था, अरीमा और सरीमा। Auto regressive prediction where the model only makes single step prediction and it outputs is fed back to its input. समझ आई बात की? मैं आपको बताता हूं ऑटो रिग्रेसिव की डेफिनेशन क्या होती है। ऑटो रिग्रेसिव क्या मतलब ये है कि आप कोई चीज प्रेडिक्ट करें, उसको दोबारा से इनपुट में भी ऐड कर लें साथ। मैं एक बात बताता हूं आपको, समझाता हूं। अक्सर औकात जवान लोगों को ये ख्याल आते हैं, आपके पास 2 रुपए हैं, आप कहते हैं कि यार ईद वाले दिन हो जाना मेरे पास 100 रुपया, फिर 5,000 देना है अब्बा जी ने, 3 चाचू से ले लूंगा, 8 हो गया। अब 8 का क्या लेना है? 8 का क्या लेना है? वेट करता हूँ एक महीने की पॉकेट मनी भी मिल जाएगी, तो टोटल कोई 12-15 हजार रुपया हो जाएगा। उसमें 30 और डालूंगा, एक मोबाइल अच्छे वाला ले लूँ।
सोचें जरा, आपके पास सिर्फ दो रुपए हैं लेकिन आप सोच बड़ी रख रहे हैं। मतलब ये है कि जब ईद आनी है आपके पास सच में आठ हजार हो जाना है। कैसे? ऑटो रिग्रेसिव ऐड हो गया, आपने प्रेडिक्ट किया आठ होना है, वो आठ ही आ जाता है। गलती जीरो हुई वहां पे और वो आपके इनपुट में फीड हो गया, आपकी पॉकेट में आ गया। इसी तरीके से अगर आपको दो हजार एक्स्ट्रा मिल गया चाचू से या किसी और से तो वो दस हजार हो गया। तो वो भी आपके पास आपने प्रेडिक्ट किया था कि दो और मिलना है, वो मिल गया, आपने वो भी ऐड कर लिया। तो इस तरीके से आपका ऑटो रिग्रेसिव काम करता है। होपफुली ये आपको समझ आ गई होगी। अब हम इस पे काम करते हैं। आप अपनी आउटपुट को फीडबैक देते हैं। Okay, in this section all the models will predict all features across all time steps. उन्होंने एक नोट लिख दिया कि भाई जितने फीचर्स हैं हमने सारे प्रेडिक्ट करने, सारे टाइम स्टेप के ऊपर, राइट? ठीक हो गया। अब मल्टी स्टेप मॉडल के ऊपर इंशाल्लाह हम बात करते हैं। I am thinking कि एक छोटी सी ब्रेक ले लें।